बच्चों very welcome to the part B of lecture number 3 और यहाँ पे हम लोग डिस्कस करने वाले हैं रिटर्न ऑफ इनकम। आप जानते हैं पार्ट ए के अंदर में हमने कहा था इनकम टैक्स अथॉरिटी के बाद रिटर्न होगा और रिटर्न का टॉपिक खत्म होने के बाद हम लोग कहाँ घुसेंगे, एक एक यू नो हेड्स के अंदर में एंटर करेंगे। अब यहाँ से हम लोग शुरुआत करते हैं रिटर्न का टॉपिक। रिटर्न का टॉपिक जो है हर साल अमेंडमेंट के अंदर में आता है। 4 से 6 मार्क का कवरेज ये टॉपिक रखता है, तो 4 से 6 मार्क के कवरेज के अंदर में ये टॉपिक आता है। टॉपिक के अंदर में थ्योरी कंटेंट ज्यादा है, यस थ्योरी कंटेंट ज्यादा है और इसके ऊपर से क्वेश्चन हमेशा आते ही है। यस, अमेंडमेंट की अगर मैं बात करूं, अमेंडमेंट की अगर मैं बात करूं तो most recent amendment was of updated return. इस टॉपिक से most amendment updated was updated return. फिर आधार से रिलेटेड कुछ नोटिफिकेशंस आए थे वो था, फिर पैन से रिलेटेड कुछ रिक्वायरमेंट्स आई थी वो था। तो ये तीन जगह पे आपको यू नो चेंजेस देखने को मिल सकते हैं, बाकी यू नो सब्सटैंशियली चेंज नहीं है, जो पिछला था वही यहाँ पे कवर किया गया है। अब अगर हम बात करें कि रिटर्न टॉपिक की, तो रिटर्न भरते वक्त हम क्या करते हैं, आप ध्यान से सुनिएगा सर। सबसे पहले हम लोग जब रिटर्न भरते हैं तो सबसे पहले असेसी का नाम लिखते हैं, उसके केवाईसी डिटेल्स होती है, उसका पैन होता है, आधार होता है। तो यहीं पे ही इस टॉपिक की शुरुआत हो जाती है। शुरुआत करते हैं पैन से। इस टॉपिक को हमेशा पैन से पढ़ना शुरू करो, तुमको मजा आएगा। पेज नंबर 6 के ऊपर आपको दिया हुआ है परमानेंट अकाउंट नंबर। तो चलो कम ऑन, आ जाते हैं पैन। इस सेक्शन के अंदर में दो बातें कही गई है, पहला पैन किसको लेना है, दूसरा पैन कब लेना है। कम ऑन कम अगेन, 139 ए के अंदर में दो बातें कही गई है, पैन लेना है और किसको लेना है। मैं एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इसे इंपॉर्टेंट मार्क करवा रहा हूं, क्यों? क्योंकि इसमें अपडेट तो आए लेकिन इससे रिलेटेड क्वेश्चन नहीं आया है। तो मैं चाहता हूं कि आप क्या करो, इसको इंपॉर्टेंट मार्क करके रखो। तो सर किस किस को पैन लेना है? Every person who is liable to pay tax, हर वो व्यक्ति जिसको टैक्स पे करने की लायबिलिटी है उसको क्या करना है, पैन नंबर लेना है। यस और no. Second, every person who is carrying on PGBP and turnover exceed 5 lakh. अगर कोई भी व्यक्ति बिजनेस या प्रोफेशन कैरी आउट कर रहा है जिसका टर्नओवर 5 लाख रुपीज से ऊपर जा रहा है, उसको क्या करना है सर, पैन लेना है। Yes. Third, every person being a charitable trust जो अपना रिटर्न सेक्शन 139 4A के अंदर में डालता है, तो 139 4A के अंदर में कौन अपना रिटर्न डालता है सर, चैरिटेबल ट्रस्ट। तो चैरिटेबल ट्रस्ट को अपना क्या करना पड़ता है सर, रिटर्न डालना पड़ता है, और इसी के लिए क्या होता है सर, उनको पैन लेने का रिक्वायरमेंट है। तो पहला, हर वो व्यक्ति who is liable to pay the tax, दूसरा every person carrying on PGBP, तीसरा हर वो व्यक्ति जो रिटर्न सबमिट करेगा वो चैरिटेबल ट्रस्ट अपना पैन लेगा। You know, fourth, being a person resident other than individual who enters into financial transaction in aggregate exceeding 2,50,000 or more in a financial year. Individual को छोड़ के अगर कोई भी अदर असेसी जिसका फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन साल भर में 2.5 के ऊपर जा रहा है, दैट इज 2.5 लाख के ऊपर जा रहा है, उसको क्या करना है सर, पैन अप्लाई करना है। यस, तो resident assessee other than individual financial transaction exceeds 2.5 lakh.
नेक्स्ट आता है sir every person who is MD, CEO, trustee और, uh, you know any other notified person being कर्ता, फाउंडर, सीईओ एटसेट्रा। अगर आप डायरेक्टर की पोजीशन लेने जा रहे हैं, पार्टनर की पोजीशन लेने जा रहे हैं, ट्रस्टी की पोजीशन लेने जा रहे हैं, फाउंडर की पोजीशन लेने जा रहे हैं, कर्ता की पोजीशन लेने जा रहे हैं, सीईओ की पोजीशन लेने जा रहे हैं, आपके पास पैन नंबर होना जरूरी है, आपके पास पैन नंबर होना जरूरी है। यस, चलिए फटाफट देखते हैं पांच पर्सन जिसको पैन लेना था। तो ट्रेडिशनली पहला every person who is liable to pay the tax, second every person जिसका सेल्स पांच लाख से ऊपर जा रहा है, third resident other than individual जिसके फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन 2.5 लाख के ऊपर जा रहे हैं, चौथा चैरिटेबल ट्रस्ट, पांचवा अगर आप डायरेक्टर, एमडी, पार्टनर, ट्रस्टी की पोजीशन ले रहे हैं तो आपको क्या करना है सर, पैन अप्लाई करना है। इसके अलावा एक सिक्स पॉइंट था, every person yes who enter into these type of transactions, अगर आप इन टाइप के ट्रांजैक्शंस में भी आते हैं तो आपको क्या करना है, पैन लेना है। अब ये कौन से ट्रांजैक्शन है जरा इधर देखते हैं, और यहां आपको क्या लिखा है सर, टाइम लिमिट लिखा है कि कब तक अप्लाई करना है। तो इधर आइए, नोटिफिकेशन आया है, नोटिफिकेशन नंबर 82 2018, और यहां पे बताया गया है कि और किन किन लोगों को क्या करना है, पैन अप्लाई करना है। तो पहला, every person if deposit in cash in one और more of his account with a bank, cooperative और post office in aggregate in a financial year is 20 lakh और मोर। तो अगर कोई भी पर्सन कैश डिपॉजिट करता है अपने एक या उससे ज्यादा अकाउंट में जो किसी भी बैंक के साथ मेंटेन कर रहा है 20 लाख या उससे ज्यादा, तो उसको क्या करना है सर, पैन लेना है, मैंडेटरीली पैन लेना है। अगर आप देखेंगे बैंक में तो ये बहुत इंपॉर्टेंट सा रूल है, पचास हजार के ऊपर का कैश डिपॉजिट कैश विड्रॉ पे वो पैन आपसे मांगते हैं, लेकिन इनकम टैक्स में ऐसा कुछ लिखा नहीं था कि आपको इसमें पैन देना ही है या पैन मैंडेटरीली ऑब्टेन करना ही है। तो उन्होंने क्या किया, यहां पे क्लियर कट लिख दिया कि भैया अगर कोई भी व्यक्ति कैश डिपॉजिट कर रहा है किसी भी बैंक में, पचास यू नो कैश डिपॉजिट कर रहा है, यहाँ पे 20 लाख के ऊपर का कैश डिपॉजिट हो रहा है एक बैंक अकाउंट के अंदर में, एक या मल्टीपल अकाउंट मिला करके, तो आपको क्या करना है, पैन अप्लाई करना है। Second, every person who intend to withdraw the cash 20 lakh और मोर। अब चाहे डिपॉजिट के लिए 20 था, विड्रॉ के लिए भी 20 वाला लिमिट लगा दिया। अगर किसी को 20 लाख से ज्यादा विड्रॉ भी करना है किसी अकाउंट से, एक या ज्यादा अकाउंट से जो एक बैंक में मेंटेन्ड है, तो भी आपको क्या करना है सर, पैन अप्लाई कर देना है। Any person who intend to open a current account और कैश क्रेडिट अकाउंट विद अ बैंक, कोऑपरेटिव और पोस्ट ऑफिस। अगर आप सीसी अकाउंट ओपन करने जा रहे हैं या करंट अकाउंट ओपन करने जा रहे हैं तो भी आपको पैन लेना क्या है बेटा, मैंडेटरी है। तो भी आपको पैन लेना क्या है बेटा, मैंडेटरी है। यस, तो यहां के 5 और यहां के 3, ऐसे सब लोगों को क्या करना है सर, पैन लेना है। मुझे लगता है कि इस नोटिफिकेशन के ऊपर आपको क्या आ सकता है, क्वेश्चन आ सकता है। इसका एक स्पेसिफिक रीजन है, ये जो 5 आइटम है ना, इसके ऊपर क्वेश्चन पूछ के हो चुके हैं, तो आपको जो क्वेश्चन फ्रेम हो सकता है वो लॉजिकली यहां से फ्रेम हो सकता है, ऐसा मेरे को लगता है। अब दूसरा सवाल, पैन कब तक के अप्लाई करना है, ये डिपेंड करता है person to person, category to category. ध्यान से समझिएगा।
सी, दो लोगों को, दो लोगों को ईयर एंड से पहले ही अपना पैन अप्लाई करना है। दो लोगों को फाइनेंशियल ईयर एंड होने से पहले ही अपना पैन, you know, PAN apply करना है, जो बिजनेस में है, जिसका सेल्स 5 लाख से ऊपर जा रहा है, and charitable trust, charitable trust और उस जिसका बिजनेस 5 लाख से ऊपर जा रहा है फाइनेंशियल ईयर के अंदर में, उसको ईयर एंड से पहले ही अपना क्या कर देना है, पैन अप्लाई कर देना है। बाकी सब लोग, बाकी सब में कौन-कौन आ गए, जिसकी इन-, जो, जिसकी इनकम बेसिक एग्जम्पशन लिमिट से ऊपर है, that is who is liable to pay tax, या फिर फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन 2.5 के ऊपर है, करता, सीईओ, ट्रस्टी, इन सबको 31 मई ऑफ द असेसमेंट ईयर से पहले अप्लाई करना है। 31 मई ऑफ द असेसमेंट ईयर, तभी जाकर के तो आप जून या फिर, अ, यू नो, अ, जून जुलाई में आप अपने रिटर्न सबमिट कर पाओगे, या फिर आप, अ, अक्टूबर में अपने रिटर्न सबमिट कर पाओगे। तो 31 मई से पहले आपको क्या करना है बेटा, रिटर्न अप्लाई करना, सॉरी पैन अप्लाई करना है। साथ साथ में कैश डिपॉजिट, कैश विड्रॉ वालों को कब तक के करना है, at least 7 days before he intend to deposit cash और ही intend to withdraw cash. जब भी उसको कैश डिपॉजिट करना है या कैश विड्रॉ करना है, उसके 20 दिन, सॉरी, उसके 7 दिन पहले से ही आपको क्या करना है, मेक श्योर कर लेना है कि आप पैन अप्लाई कर चुके हैं। आप क्या कर चुके हैं, पैन अप्लाई कर चुके हैं। और पैन अप्लाई करने का मतलब अब तो ऐसा है कि आपको डायरेक्ट एक ही दिन के अंदर में मिल सकता है, तो एटलीस्ट 7 दिन पहले आपके पास होना ही चाहिए। जो लोग अपना सीसी अकाउंट, करंट अकाउंट ओपन करवाना चाहते हैं, इनको भी मेक श्योर करना है इन अकाउंट के ओपन होने से एटलीस्ट 7 दिन पहले आपका क्या आ चुका होगा, पैन आ चुका होगा। यस, तो बाकी ध्यान से सुनिए, दो केसेस, सेल्स 5 लाख के ऊपर जा रहा है या चैरिटेबल वालों के केस में ईयर एंड से पहले, बाकी लोगों का 31 मई ऑफ द असेसमेंट ईयर से पहले, और ये जो 3 नई कैटेगरी आई है इनको ट्रांजैक्शन से 7 दिन पहले अपना क्या करना है, पैन अप्लाई करना है। यस, अब देखिए आप सभी जानते हैं आप पैन के जगह आधार भी दे सकते हैं, इसका प्रोविजन लिखा हुआ है आपको 139 ए फाइव ई के अंदर में, that if a person do not have a PAN but possess Aadhaar, yes, उसको क्या होगा सर, उसको ऑटोमेटिकली पैन अलॉट हो जाएगा। तो मान के चलिए अगर किसी व्यक्ति के पास पैन है, सिस्टम चेक करेगा, उसके पास यू नो पैन नहीं है और उसके पास आधार है, सिस्टम ऑटोमेटिकली चेक करेगा और सिस्टम चेक करके क्या कर देगा, उसको पैन अलॉट कर देगा। साथ साथ में डेट दी गई थी जहां पैन और आधार का इंटरलिंकिंग करना जरूरी है, डेट दी गई थी, लास्ट डेट दी गई थी आधार और पैन के क्या करने के लिए बेटा, इंटरलिंक करने के लिए। यस, जून 2023 में लास्ट डेट आई थी आपकी कि आधार पैन इंटरलिंकिंग। क्या आज आधार पैन इंटरलिंकिंग नहीं होता है? बिल्कुल होता है, लेकिन उसके लिए अब क्या लगती है, फीस लगती है।
So every person who has required to furnish or intimate or quote his PAN and who has not been allotted PAN but possesses Aadhaar number may furnish his Aadhaar number in lieu of PAN, and such person shall be allotted a PAN in such manner as may be prescribed. Further, he may furnish or intimate or quote his Aadhaar number in lieu of PAN number. Yes. साथ ही साथ में, साथ ही साथ में एक 6A और 6B नाम का प्रोविजन लेके आए हैं, लेकिन इससे रिलेटेड लॉ अब तक के बनाया नहीं है। बात समझिएगा क्या कहना चाहता हूं मैं। देखिए, आज एक बहुत बड़ा इशू आता है ऑथेंटिसिटी का, कि भैया जो व्यक्ति आधार दे रहा है ये सच में उसका है, जो व्यक्ति पैन दे रहा है ये सच में उसका है। ऑथेंटिकेशन कैसे हो? यस और नो, ऑथेंटिकेशन कैसे हो? तो ऐसे केस में क्या किया गया, एक फ्यूचरिस्टिक प्रोविजन अभी ही बना के रख दी गई है कि सरकार कुछ क्लास और क्लासेस ऑफ ट्रांजैक्शन बताएगा, सरकार कुछ क्लास और क्लासेस ऑफ ट्रांजैक्शन बताएगा where the person who is giving the document shall authenticate it and the person who is receiving such document shall also authenticate it. तो person who is giving the document shall also authenticate it, person who is receiving the document shall also authenticate it. और इसके futuristic provision 6A and 6B clause के अंदर में ऑलरेडी ला रखे हैं, चेक करिएगा। Every person who is entering into such transaction, yes, shall quote his PAN or Aadhaar in the documents pertaining to such transaction. At the same time, every person who is receiving any document shall ensure PAN and Aadhaar number has been duly quoted and also ensure that it is also so authenticated. अभी ऑथेंटिकेशन करने का मैकेनिज्म क्या होगा, ये मैकेनिज्म भी अब तक आया नहीं है, ये एक फ्यूचरिस्टिक प्रोविजन है जो ला करके रखी है, इसका मैकेनिज्म जल्द ही आएगा। यस और नो? अच्छा जी sir, last date Aadhaar must be intimated. Aadhaar और पैन को इंटरलिंकिंग करने की डेट क्या थी सर? 31 मार्च 2022। इसको क्या किया गया था सर? नोटिफिकेशन लाके एक्सटेंड किया गया था 31 मार्च 2023 पे। बाद में इसको क्या कर दिया सर? 30 जून 2023 पे इसको क्या कर दिया? एक्सटेंड कर दिया। यस और नो, राइट। 30 जून 2023 पे इसको क्या कर दिया? एक्सटेंड कर दिया। अब ये फ्री में करने तक का तो डेट यही था, इसके बाद अब क्या लगाने लग गए हैं सर? फीस लगाने लग गए। इसके बाद क्या लगाने लग गए? फीस लगाने लग गए हैं। तो that was your permanent account, you know, permanent account number. चलिए आते हैं नेक्स्ट पॉइंट के ऊपर, आधार 139 डबल ए आ से आधार। सी <clears throat> वी ऑल नो जो एग्जिस्टिंग गवर्नमेंट है, जो एग्जिस्टिंग गवर्नमेंट है ये किसके ऊपर फोकस कर रही है? ये किसके ऊपर फोकस कर रही है? ये फोकस कर रही है आधार, और हर चीज को आधार से लिंक कर रही है। ठीक उन्होंने सेम काम किया किसके साथ बेटा? इनकम टैक्स के साथ भी। पैन के साथ साथ इन्होंने आधार का रिक्वायरमेंट भी लेके आ गया। खैर इसके पीछे एक और कहानी है। जब इन्होंने देखा सरकार हर बेनिफिट आधार के थ्रू दे रही है, तो करीब करीब <clears throat> 90 करोड़ प्लस लोगों के पास आधार था, लेकिन जब टैक्स पे करने की बारी आई, पैन नंबर जो था वो सिर्फ 40 करोड़ लोगों के पास ही था। तब जाकर के ये प्रोविजन बनाया गया, तब जाकर के ये प्रोविजन बनाया गया कि जिनके पास आधार है लेकिन पैन नहीं है, आप जैसी आधार नंबर डालेंगे हम आपको पैन क्या कर देंगे, अलॉट कर देंगे। इससे होगा क्या, वो लोग भी टैक्स के अंदर में आ जाएंगे जो अब तक के अपनी इनकम को दिखा नहीं रहे थे, क्योंकि इनको क्या अलॉट हो जाएगा, पैन अलॉट हो जाएगा। अब आते हैं बात आधार की। 2017 के अंदर में आधार को क्या कर दिया गया, मैंडेटरी कर दिया गया। यस, हर चीज के लिए इंक्लूडिंग इनकम टैक्स रिटर्न भरने के लिए भी और पैन कार्ड अप्लाई करने के लिए भी आधार कार्ड क्या हो गया, जरूरी हो गया। सो बिफोर अप्लाइंग पैन और बिफोर फाइलिंग आरओआई आपको क्या है बेटा, आधार जरूरी है। If you could not submit the Aadhaar number, आप उसका एनरोलमेंट आईडी दे दीजिए। तो जब आप आधार अप्लाई करके आते हैं तो आपको एक रिसीट मिलती है, उस पर एनरोलमेंट आईडी लिखा होता है। अगर आपके पास आधार नहीं आया है, आप एनरोलमेंट आईडी दे दीजिए, आपको क्या जनरेट हो जाएगा सर, आधार जनरेट हो जाएगा। फर्दर, फर्दर अब देखिए, जब पहले आधार के प्रोविजंस लेके आए थे तब कहा था अगर किसी व्यक्ति ने, अगर किसी व्यक्ति ने आधार और पैन को क्या नहीं किया बेटा, इंटरलिंक नहीं किया, अगर किसी व्यक्ति ने अपना Aadhaar number, you know, PAN number को इंटरलिंक नहीं किया, दैट इज इंटीमेट नहीं किया, तो आपके पैन को वो क्या कर रहे थे, इनवैलिड कर रहे थे। आपका पैन ही फिर क्या हो जाएगा, इनवैलिड। इस चीज के ऊपर केस लड़ा गया कोर्ट के अंदर में और ये डिक्लेयर हुआ कि ये जो इनवैलिड वर्ड लिखा है लॉ में ये गलत है। क्योंकि मान लीजिए आज मैं नॉन कंप्लायंस कर रहा हूं, मैंने आधार और पैन लिंक नहीं किया, बाद में फीस भर के मैंने दोनों को लिंक कर दिया, अब आपने तो मेरा परमानेंट अकाउंट नंबर ही क्या कर दिया, इनवैलिड। अब जो चीज परमानेंट थी आपने उसको क्या कर दी, इनवैलिड कर दी, वापस कहां से आ सकता है फिर? इसीलिए इनवैलिड वर्ड को कट किया गया और इनऑपरेटिव वर्ड लाया गया। तो अब अगर कोई व्यक्ति आधार और पैन को इंटरलिंक नहीं करता तो उसके पैन को क्या कर दिया जाता है, इनऑपरेटिव कर दिया जाता है। जब तक कि आप फिर फीस भर के उसको वापस से री ऑपरेशनल नहीं करते तब तक के क्या नहीं हो सकता सर, आपका पैन वापस से एक्टिवेट नहीं हो सकता। अब एक बात समझिए, आधार था, आधार क्यों देना था भैया, रिटर्न फाइलिंग के पहले आधार जरूरी था। लेकिन अब एक प्रैक्टिकल इशू था, अब एक प्रैक्टिकल इशू था। What was the practical issue? Non residents are also required to file return in India if certain conditions are satisfied. अभी हम आगे देखेंगे। अब एक प्रॉब्लम था, जो नॉन रेसिडेंट है या नॉन सिटीजन है, इनको रिटर्न भरना है। और इनिशियली जब ये लॉ आया था, आज तो खैर ऑप्शन है, इधर यू गिव पैन और इधर यू गिव आधार और इधर गिव बोथ, यस और नो। पर पहले ऐसा नहीं था, पहले आपको आधार क्या था, मैंडेटरी था देना। तो इन लोगों ने आकर के फाइनेंस मिनिस्टर से क्वेश्चन किया कि सर हम तो नॉन रेसिडेंट है, Aadhaar is a identity of India, अब मैं तो नॉन रेसिडेंट हूं, नॉन रेसिडेंट के पास आधार है ही नहीं, जबकि लॉ बोल रहा है रिटर्न भर, तो रिटर्न कैसे भरूं मैं? तब जाकर के कुछ एक्सेप्शंस क्रिएट किए गए। चार लोगों के पास अगर आधार नहीं भी है तो भी चलेगा। खैर आज इस एक्सेप्शन का कोई मतलब नहीं है, क्योंकि आपके पास या तो पैन होना चाहिए या तो आधार होना चाहिए, यस और नो।
पर जरूरी भी नहीं है हर वो नॉन रेसिडेंट जिसको इंडिया में रिटर्न भरना है वो पैन अप्लाई करे ही, यस, या उसके पास आधार हो ही, एटलीस्ट पैन, दोनों में से एक डॉक्यूमेंट चाहिए उसके पास, यस और नो। तो ऐसे केस में क्या किया गया, चार एक्सेप्शन क्रिएट किए गए कि भैया इन चार लोगों के पास अगर आधार नहीं भी है, they will be still able to file the return and necessary updates किए गए रिटर्न के अंदर में। कौन है भाई साहब ये चार लोग? पहला है सर नॉन रेसिडेंट, दूसरा है sir non citizen. Non resident और नॉन सिटीजन दोनों के पास आधार नहीं हो सकता और इसी के लिए क्या है बेटा, ये दोनों एक्सेप्शन में है। Next, person having the age of 80 और अबाव, अगर कोई व्यक्ति 80 और अबाव है, इसके पास आधार नहीं भी है तो भी ये रिटर्न फाइल कर पाएंगे, ये सेक्शन उन पे एप्लीकेबल नहीं है। And next, person residing in Assam, Meghalaya and Jammu and Kashmir, अगर कोई व्यक्ति आसाम, मेघालय एंड जम्मू कश्मीर के अंदर में है, इनके ऊपर आधार की ये रिक्वायरमेंट नहीं है, आधार की ये रिक्वायरमेंट नहीं है। खैर अब ये एक्सेप्शन का कोई काम नहीं है क्योंकि आपके पास आधार नहीं है, आप पैन दे दो, पैन नहीं है आधार दे दो, दोनों है दोनों दे दो, यस और no for filing return. Yes, so every person who is eligible to obtain the Aadhaar shall on or after 1st July 2017 quote Aadhaar number at the time of PAN application and filing return. Where person does not possess Aadhaar, uh, then enrollment ID of Aadhaar application आप क्या कर सकते हैं, प्रोवाइड कर सकते हैं। In case of failure to intimate Aadhaar number, PAN allotted shall deem to be inoperative. It shall be deemed to be inoperative. अच्छा जी, अब जैसा कि हमने कहा कि अगर आपने आधार पैन इंटरलिंक नहीं कराया तो आपको क्या कर देंगे सर, आपके पैन को इनऑपरेटिव कर देंगे। तो इनऑपरेटिव करने के लिए रूल 114 ट्रिपल ए लेकर के आया कि इनऑपरेटिव हो जाएगा तो क्या होगा, और इससे स्पेसिफिक रूल लेकर के आए हैं। ये नई चीज है जो आपके मॉड्यूल में ऐड की गई है, तो प्लीज इसको देखिए। If a person who has been allotted the PAN and is required to intimate his Aadhaar number has failed to intimate Aadhaar number before 2022 or such extended time as the case may be, the PAN of such person would be inoperative and he would be liable for a fees of 1000 rupees in accordance with section 234H. So अब आपको फीस लगेगी सर वापस से इसको ऑपरेशनल करवाने के लिए 1000 रुपए की। Yes, where such person who has not intimated his Aadhaar, yes, has intimated his Aadhaar after 31st March 2022 or after payment of fees, his PAN would become operative within 30 days from the date of intimation of Aadhaar number. तो मान लीजिए आपने जो ड्यू डेट थी 31 मार्च 2022, फिर एक्सटेंड करके जो टाइम लिमिट था, अब अगर आपने ये एक्सटेंडेड टाइम लिमिट के बाद आधार अप्लाई किया है या तब तक आपने उसको क्या नहीं किया, इंटरलिंक नहीं किया, तो आपको 1000 रुपए का फीस भरना है। 1000 रुपए के फीस भरने के बाद 30 डेज के अंदर में आपके पैन को क्या किया जाएगा, ऑपरेटिव किया जाएगा।
A person whose PAN has became inoperative. अब देखिए सरकार ने कहीं ना कहीं ये भी नहीं कहा था कि अगर आपका पैन इनऑपरेटिव हो जाता है तो कॉन्सिक्वेंसेस क्या होंगे। अब कहा रूल 114 ट्रिपल ए के अंदर में, a person whose PAN has become inoperative would be liable for following consequences. पहला, no refund of tax or part thereof will be issued to them. अगर कोई रिफंड ड्यू भी होगा वो आपको इशू नहीं होगा क्योंकि आपका पैन अवेलेबल नहीं है। Yes. Second, interest would not be payable on such refund period. Generally अगर सरकार की तरफ से इन यू नो रिफंड ड्यू आता है तो सरकार को इंटरेस्ट भी देना होता है, तो क्या नहीं करेंगे सरकार उस इंटरेस्ट को पे नहीं करेंगे क्योंकि आपका पैन ऑपरेटिव नहीं है। Where tax deductible at source in case of such person, such tax shall be deducted at higher rate. Section 206 double A है जो कहता है अगर सामने वाला जिसका पेमेंट आप कर रहे हैं इसके पास अगर पैन नंबर नहीं है तो टीडीएस हाईएस्ट रेट पे डिडक्ट होना चाहिए। अब यहाँ पे लॉ में एक जनरल मिस्टेक ये था, सामने वाले के पास अगर पैन नहीं है वो आदमी तो बोल सकता था मेरे पास पैन है इनऑपरेटिव है। यहाँ पे कहा गया बेटा वो प्रोविजन यहाँ पे भी एप्लीकेबल होगा। अगर मान लीजिए आप जिसको पेमेंट कर रहे हैं उसका पैन इनऑपरेटिव हो गया है तो भी टीडीएस जो कटेगा वो हाईएस्ट रेट पे कटेगा, तो भी जो टीडीएस कटेगा वो हाईएस्ट रेट पे कटेगा। And same will go to TCS also. TCS के केस में भी यू नो अगर पैन इनऑपरेटिव होता है जो टीसीएस होगा वो हाईएस्ट रेट पे कटेगा। सो देयर आर फोर कॉन्सिक्वेंसेस अगर पैन इनऑपरेटिव हो जाता है तो। पहला, रिफंड इशू नहीं होगा, रिफंड के ऊपर का इंटरेस्ट भी इशू नहीं होगा, टीडीएस टीसीएस जो कटेंगे ये हाईएस्ट रेट पे कटेंगे। यस और नो? तो this was your, this was your Aadhaar provision. Check कर लो मालिक एक बार, डन है मालिक, आ जाइए। पैन 139A, आधार 139 डबल ए। यस, यहां से हम लोग आगे बढ़ते हैं रिटर्न फाइलिंग के वेरियस मोड्स के ऊपर। एक है वॉलंटरी रिटर्न जो आप सबमिट करते हैं, दूसरा है filing of return through TRP. Yes, filing of return through TRP. तो आइए सबसे पहले हम लोग ये देखते हैं filing of return through TRP. अभी टीआरपी क्या है? यस, देखिए ये एक पैरेलल एसोसिएशन बनाने की कोशिश की गई थी, किसके द्वारा? यू नो द देन सरकार के द्वारा, जहां पे जहां पे जो लोग ऐसे हैं जो त्रस्त हो चुके हैं कि भैया ये जो CA C M A C S लोग हैं ये बहुत ज्यादा फीस चार्ज करते हैं अपने काम के लिए, इनके अगेंस्ट में, इनके अगेंस्ट में क्या किया गया था, एक न्यू एम्प्लॉयमेंट जनरेशन के नाम से एक पॉलिसी लाई गई थी जिसको कहा गया था टीआरपी। टीआरपी का फुल फॉर्म होता है टैक्स रिटर्न प्रिपेयर्स। यस और नो? ये जो वो लोग थे जिनको सरकार हायर करती थी, इनकम टैक्स डिपार्टमेंट में ही बैठाती थी, and they would love to assist people in filing their return. Yes और नो? अब बड़ी ही अजीबोगरीब प्रोविजन इसने बनाई थी और ये प्रोविजन कंप्लीटली फेल हुई रिटर्न फाइलिंग की। यस, सो TRP is an individual who has been authorized and enabled by specified class of person to prepare and furnish their return of income. तो कुछ क्लास और क्लासेस ऑफ पर्सन ये लोग क्या करेंगे, आप अपनी डिटेल्स जाके इनको सबमिट कीजिए and they will submit your return. अच्छा जी सर, सी टीआरपी का क्वालिफिकेशन क्या होना चाहिए? ग्रेजुएट होने चाहिए सर एनी रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी से। आप बात समझिए, लॉ को समझिए, किसी भी तरीके का ग्रेजुएट टीआरपी के लिए जा सकता था। मतलब कोई साइंस वाला बंदा टीआरपी का एग्जाम क्लियर करके क्या कर सकता था, टीआरपी बन सकता था। गजब। Who has cleared the intermediate exam of CA CS CMA institute. तो CA final, CMA final, CS final वाला बच्चा भी क्या कर सकता है, टीआरपी बन सकता है। लेकिन कौन नहीं बन सकता, who is not eligible to become TRP, chartered accountant. आप देख रहे हो दोगलापन किसको बोलते हैं। आपको हमारा रॉ मटेरियल चाहिए पर आपको हमारा फिनिश प्रोडक्ट नहीं चाहिए। A CA final student can become TRP but a chartered accountant can't be TRP. उसी के अगेंस्ट में तो प्रोविजन लेकर के आए थे ये लोग। एनी लीगल प्रैक्टिशनर, देखिए जब तक कि चार्टर्ड अकाउंटेंट्स बहुत ज्यादा नहीं थे तो छोटे-छोटे गांव के अंदर में जो रिटर्न भरे जाते थे ना, ये एडवोकेट्स ही भर देते थे। तो चार्टर्ड अकाउंटेंट, लीगल प्रैक्टिशनर को भी इससे बाहर किया, legal practitioner can't be TRP. An employee of a specified class और क्लासेस ऑफ पर्सन, क्लास और क्लासेस ऑफ पर्सन स्पेसिफाइड जो होंगे सीबीडीटी द्वारा, इनके भी लोगों को एक्सक्लूड किया गया है कि ये लोग भी टीआरपी नहीं बन सकते। काम की चीज इस पूरे सेक्शन में है ये, कौन से रिटर्न टीआरपी नहीं भर सकते, क्योंकि आपको जो क्वेश्चन आएगा वो इस पे आएगा, कौन से रिटर्न टीआरपी नहीं भर सकते। पहला, any person who is covered in tax audit, अगर कोई व्यक्ति टैक्स ऑडिट के अंदर में कवर है तो इसके रिटर्न टीआरपी नहीं भर सकते। दूसरा, revise return if original return is not filed by TRP, revise return भी टीआरपी नहीं भर पाएगा अगर ओरिजिनल रिटर्न टीआरपी ने नहीं भरा है। एंड नॉन रेसिडेंट का रिटर्न, नॉन रेसिडेंट का रिटर्न भी टीआरपी नहीं भर पाएगा। तो तीन रिटर्न टीआरपी नहीं भर पाएंगे, कम ऑन कम अगेन, तीन रिटर्न टीआरपी नहीं भर पाएंगे, नॉन रेसिडेंट का, टैक्स ऑडिट वाला केस, और अगर ओरिजिनल रिटर्न टीआरपी ने नहीं भरा तो रिवाइज रिटर्न भी टीआरपी नहीं भर पाएगा, रिवाइज रिटर्न भी टीआरपी नहीं भर पाएगा। गेटिंग इट और नॉट? तो इस पूरे सेक्शन में कुछ याद रखने लायक है तो ये जिसके ऊपर क्वेश्चन बन सकता है। Is that done? Okay. Next है, नेक्स्ट है पावर सेंट्रल गवर्नमेंट का। सर किस तरीके का पावर है? टू एग्जम्प्ट क्लास और classes of person from filing return. आइए नेक्स्ट सेक्शन पे, सेक्शन 139 1C। ये एक पावर है जिसको कभी पूछा नहीं जाएगा, again exam point of view से काम का नहीं, पर आपको तो पता है मैं तो पूरा पढ़ाऊंगा, यस, और बदले में आपसे क्या चाहूंगा, भारत के हर उस बच्चे तक के इन वीडियोस को पहुंचा देना जिसके लिए मई 24 नवंबर 24 एग्जाम है। और दूसरी चाहत मेरी ये है, इस वीडियो को बस लाइक करना है, खत्म, मेरी दो ही रिक्वायरमेंट है। तो चलो बेटा फोकस करेंगे।
सेक्शन 139 1C पावर देता है सेंट्रल गवर्नमेंट को to exempt the some people from class और classes of person to file the return. तो यहाँ पे सेंट्रल गवर्नमेंट पावर रखता है अपने हाथ में, तो this section is basically a power किसके हाथ में? सेंट्रल गवर्नमेंट के हाथ में। किस चीज का? टू एग्जेम्प्ट क्लास और classes of person to file return. Yes, हालांकि ये पावर बहुत कॉशियसली एक्सरसाइज किया जाता है and once in a six to seven years में एक बार यूज किया जाता है कि भैया ये लोग को अब रिटर्न भरने की जरूरत नहीं है। तो सिर्फ पावर वाला प्रोविजन है, पढ़ लीजिए। Central government is empowered to notify class और classes of person who will be exempt from the requirement of filing ROI, will be exempt from requirement of filing ROI. अब आते हैं नेक्स्ट पॉइंट के ऊपर, 139 1A। The next concept is called as bulk return. Yes, अब ये बल्क रिटर्न क्या होता है? देखिए, इंडिया के कुछ अराउंड 16 शहरों के अंदर में पायलट बेसिस पे एक चीज लॉन्च की गई थी जिसको कहा जाता है बल्क रिटर्न कॉन्सेप्ट। यहां पे होता क्या है, मेजरली वो लोग जो एम्प्लॉय कैटेगरी है इनको फोकस किया गया, इनके रिटर्न आसानी से भरे जाएं, इसके लिए एक मुहिम चलाई गई जिसका कंसेप्ट को कहा गया बल्क रिटर्न, जिसके कंसेप्ट को कहा गया बल्क रिटर्न। अब इसके अंदर में क्या होता है, पहली बात, ये पूरे इंडिया में थी नहीं थी स्कीम, ये स्कीम सिर्फ 16 बड़े शहरों के अंदर में थी। ये सिर्फ उन एम्प्लॉयर के ऊपर एप्लीकेबल थी जिन एम्प्लॉयर के पास एटलीस्ट 50 एम्प्लॉय होंगे। ये स्कीम सिर्फ उन लोगों के लिए थी जिसके पास एटलीस्ट कितने होंगे बेटा, 50 एम्प्लॉय होंगे, वही इस स्कीम के अंदर में एप्लीकेबल थे। अब स्कीम में रिक्वायरमेंट क्या थी? स्कीम का रिक्वायरमेंट ये था कि कंपनीज के जो एम्प्लॉय होंगे ये अपनी फाइनेंशियल डिटेल्स किसको हैंडओवर करेंगे, कंपनी को हैंडओवर करेंगे, और कंपनी इन सब का डेटा लेके एक floppy disk, hard disk, hard drive, pen drive में लेकर के क्या करेगा, नाम एक्सेल के अगेंस्ट में उनका सारा रिटर्न सबमिट कर देगा किसको, इनकम टैक्स डिपार्टमेंट को। यस और नो? इससे काम थोड़ा सा आसान हो जाता है क्योंकि एम्प्लॉय कंपनी में ही होता है। कंपनी में एक बंदा बैठाया जाता था अकाउंट्स डिपार्टमेंट के अंदर में, जिस एम्प्लॉय की डिटेल रिसीव होती थी, टेक्निकली करना कुछ नहीं था, फॉर्म 16 को उठा करके सबमिट करना था। तो वो क्या करता था, सारे एम्प्लॉय को बोलता था कि भैया कंपनी की तरफ से एक ड्राइव है, आप यू नो पैसे मत खर्चा करो, आप अपनी इंफॉर्मेशन हमें दो, हम आपका रिटर्न सबमिट करेंगे। और ये रिटर्न सारे, जैसे मान लीजिए कंपनी के अंदर में 100 लोग हैं तो 100 लोगों का डेटा कलेक्ट करता था। और ये स्कीम ऑप्शनल थी, मतलब अगर एम्प्लॉय चाहे तो वो अपना रिटर्न खुद से भी भर सकता है, चाहे तो वो कंपनी के थ्रू भी भर सकता है। अब एम्प्लॉय आता था, कंपनी को सारी डिटेल देता था, उसका रिटर्न भरा जाता था, उससे साइन ली जाती थी और ये सारा डिटेल एक साथ इनकम टैक्स डिपार्टमेंट को सबमिट कर दिया जाता था। और इसलिए इसे कहा जाता था बल्क रिटर्न, क्योंकि यहां पे कई एम्प्लॉय का रिटर्न एक साथ भरा जाता था। यस और नो? इसीलिए इस कंसेप्ट को कहा जाता था बल्क रिटर्न। खैर, ये स्कीम भी इतनी सक्सेसफुल नहीं हुई ऑफ फाइलिंग द रिटर्न, और हर बार की तरह इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ने ये स्कीम को भी चलाना कम कर दिया। हालांकि ये पूरी तरीके से बंद नहीं हुई है, कुछ कंपनीज आज भी ये फैसिलिटी देती है अपने एम्प्लॉइज को, पूरी तरीके से बंद नहीं हुई है, और इसलिए ये सेक्शन आज भी आपकी किताबों में है, पर एग्जाम में बिल्कुल नहीं आने वाला, तो इसके ऊपर और ज्यादा टाइम मत वेस्ट करिएगा।
So specified assessee salaried can file their return to employer and then employer shall furnish such return in bulk in the PD, CD to the department. PD is pen drive, CD is compact disc. तो उसके अंदर में क्या कर सकते हैं आप, सबमिट कर सकते हैं। यस, तो ये भी खत्म हुआ सर हमारा। अब आते हैं किन किन को रिटर्न फाइलिंग की जरूरत है। नेक्स्ट सेक्शन पे आते हैं। तो रिटर्न भरने के कितने तरीके थे? एक, आप टीआरपी के थ्रू भर लो, हो सकता है आपको एग्जम्प्ट किया गया हो, हो सकता है आप बल्क रिटर्न भर लो, और तीसरा आखिरी जो सबसे ज्यादा चलता है वो है वॉलेंट्री रिटर्न। देखिए मोर देन 90% जो रिटर्न सबमिट किए जाते हैं वॉलेंट्री ही होते हैं, दैट इज आदमी खुद होकर के अपना ये रिटर्न क्या करता है, सबमिट करता है। यस, इसीलिए हम इसे वॉलेंट्री रिटर्न सबमिशंस भी कहते हैं। लेकिन सेक्शन 139 आप कुछ क्लास और क्लासेस ऑफ पर्सन को मैंडेटरी कर देता है कि इनको रिटर्न सबमिट करना है। तो सेक्शन 139 बताता है वो सारे लोग जिनको मैंडेटरीली रिटर्न फाइल करना ही होगा। ये रिटर्न कैसे फाइल किए जाएंगे? खैर आज तो सारे के सारे रिटर्न ऑनलाइन ही फाइल किए जाते हैं, but a person has option कि वो आज भी पेपर रिटर्न सबमिट कर सकता है। नोबडी डूज इट, ये अलग, अलग बात है। यस, नेक्स्ट पॉइंट, ये रिटर्न के लिए स्पेसिफाइड फॉर्म है जो सीबीडीटी देता है। इन फॉर्म्स को हम कहते हैं आईटीआर। यस, इन फॉर्म्स को हम कहते हैं आईटीआर, और पर्सन वाइज ये आईटीआर क्या है, बदले हैं। यस, तो इन टोटल 7 आईटीआर है। यू ऑल नो, आपने अगर डीटी में काम किया होगा तो पर्सन वाइज ये आईटीआर क्या किया गया है, बदल दिए गए हैं। जब आप आईटीआर सबमिट करते हैं, बदले में आपको एक्नॉलेजमेंट आता है, इस एक्नॉलेजमेंट के पीडीएफ को आप सेव करके रख देते हैं। यस और नो। साथ साथ में अब हम टेक्नोलॉजी वाइज और अपग्रेड हो चुके हैं, आपके मोबाइल पे एक मैसेज भी आता है कि for this particular financial year आपका रिटर्न जो है ये सबमिट हो चुका है। चलिए फोकस करने लायक बात क्या, देखिए आप तो एग्जाम में हैं, आपको तो लॉ ही पढ़ना पड़ेगा। अब फोकस करने वाली बात क्या है? फोकस करने वाली बात ये, all those who are required to file return, all those who are required to file return. और इसके अंदर में पिछले साल एक अमेंडमेंट आया था और इसके ऊपर क्वेश्चन मुझे एक्सपेक्टेड है। तो इस चैप्टर में नेक्स्ट चीज जिसको मैं इंपॉर्टेंट बोल रहा हूं वो है सेक्शन 139, किन किन लोगों को रिटर्न फाइलिंग मैंडेटरी है। सेक्शन 139 कहता है एवरी पर्सन बीइंग कंपनी और अ फर्म, अगर आप कंपनी है या आप फर्म है, फर्म इंक्लूड्स एलएलपी, अगर आप कंपनी है या फर्म है आपको मैंडेटरीली रिटर्न सबमिट करना है। अब एक बात ध्यान रखिए, यहाँ पे कई बच्चे पूछते हैं सर फॉरेन कंपनी हुई तो रिटर्न भरना है, सर कंपनी इन लॉसेज हुई तो रिटर्न भरना है, यस सर कंपनी लिक्विडेशन में है तो रिटर्न भरना है, सर ओपीसी प्राइवेट पब्लिक अगर ये कंपनी है जिन दी है रिटर्न भरना है। समझ में आई बात? So company and firm must file the return. Second, every person other than company और firm if total income exceeds basic exemption limit. कोई भी व्यक्ति फर्म या कंपनी के अलावा अगर इनकी इनकम साल भर की बेसिक एग्जम्पशन लिमिट से ऊपर है, इन्हें रिटर्न भरना है। थर्ड।
A resident other than not ordinarily resident, सीधे शब्दों में कह दो ना आरओआर। अगर कोई व्यक्ति आरओआर है, yes, that is resident and ordinarily resident, he has any asset including financial asset और साइनिंग अथॉरिटी आउटसाइड इंडिया। अगर कोई आरओआर है इधर एज अ बेनिफिशियल ओनर और एज अ बेनिफिशियरी, अगर आप बेनिफिशियल ओनर हो या बेनिफिशियरी हो उसके, if you have any asset including financial asset outside India और signing authority outside India, you need to file return in India. बात समझिएगा। अब असेट आउटसाइड इंडिया मतलब फॉरेन में कोई प्रॉपर्टी है, yes, signing authority outside India, foreign में आपकी कोई पार्टनरशिप है, फॉरेन में आपका कोई बैंक अकाउंट है। फाइनेंशियल असेट आउटसाइड इंडिया हो सकता है आप फॉरेन ट्रेड करने के लिए, फॉरेन शेयर्स ट्रेड करने के लिए आपका फॉरेन के अंदर में कोई डीमैट अकाउंट हो। जैसे आज अगर आपको यूएसए स्टॉक मार्केट के कोई शेयर्स लेने हैं तो इंडिया से आप बाय नहीं कर सकते, आपको क्या करना पड़ता है, फिर दुबई के अंदर में जाकर के एक अकाउंट ओपन करना पड़ता है। तो ऐसा भी कोई अकाउंट आपका है, असेट, फाइनेंशियल असेट और signing authority outside India, you need to file return in India. Yes, तो किस किस को रिटर्न भरना है सर? कंपनी और फर्म को रिटर्न भरना है। हर उस व्यक्ति को अदर देन कंपनी और फर्म जिसकी इनकम बेसिक एग्जम्पशन लिमिट से ऊपर है, उसको क्या करना है, रिटर्न भरना है। आरओआर हैविंग असेट और साइनिंग अथॉरिटी आउटसाइड इंडिया, उसको रिटर्न भरना है। नेक्स्ट काम की चीज, individual HUF, AOP, BOI, AJP. Individual HUF, AOP, BOI, AJP. अगर इनकी total income before claiming 1038, 10A B B A, 54, 54B, 54D, 54EC, 54F, G, GA, GB, 80C to 80U. Yes or no? Chapter 6A, part C वाले बात कर रहा हूं मैं, राइट? अगर इनकी income before claiming basic exemption limit, before, अगर इनकी particular income basic exemption limit से ऊपर है before claiming deductions and exemptions, before claiming deductions and exemptions, तो आपको रिटर्न भरना जरूरी है। तो मान करके चल लीजिए, मान करके चल लीजिए, एक व्यक्ति है जिसको लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन आया है 6 लाख रुपए का, सेक्शन 54 में पूरा 6 लाख रुपए का एग्जम्पशन क्लेम कर दिया, आपकी टोटल इनकम क्या हो गई? Zero. Are you required to file return? Yes. Are you required to file return? Yes, क्योंकि वह वर्ड लिखा है income before claiming exemption under section 54। अगर आपकी इनकम बेसिक एग्जम्पशन लिमिट से ऊपर है तो आपको रिटर्न भरना है। एक बात याद रखिए, tax payable and return filing are two different concept. जरूरी नहीं है रिटर्न फाइलिंग होगा तो टैक्स पेबल होगा ही होगा। रिटर्न भरना एक अलग रिक्वायरमेंट है और उसमें टैक्स आना एक अलग रिक्वायरमेंट है। यस।
Next, any person other than company, अगर कोई व्यक्ति है अदर देन कंपनी और firm, if he has deposited in aggregate, yes, exceeding 1 crore rupees in one or more current account, अगर कोई व्यक्ति ने डिपॉजिट किया है एक या एक से ज्यादा करंट अकाउंट में 1 करोड़ रुपए के ऊपर, यस, ये अकाउंट चाहे वो बैंक में मेंटेन्ड हो चाहे वो कोऑपरेटिव बैंक में मेंटेन्ड हो, अगर करंट अकाउंट के अंदर में 1 करोड़ से ऊपर का डिपॉजिट हुआ है, you must file the return. एक बात याद रखें, यहाँ पे कैश डिपॉजिट की बात नहीं की गई है, किसी भी मोड में अगर डिपॉजिट हुआ 1 करोड़ से ऊपर तो आपको रिटर्न भरना है। दूसरा, he has incurred the expenditure of 2 lakh rupees for himself or any other person for travel to a foreign country. अगर आप अपने लिए या किसी और के लिए खर्चा करते हैं 2 लाख रुपए से ज्यादा का, कहां, फॉरेन ट्रैवल के ऊपर, आपको रिटर्न भरना है, आपको रिटर्न भरना है। अब ये क्यों लेके आया, देखिए वो क्या रहता है, इंडिया में ना एक you know trend सा चालू हो चुका है कि कोई भी व्यक्ति जिसकी शादी होती है वो you know अपना हनीमून मनाने के लिए, बेस्ट पीरियड मनाने के लिए क्या कर जाता है, आउट ऑफ इंडिया चल जाता है। अब आउट ऑफ इंडिया वो फ्री में तो जाता नहीं होगा, टिकट के खर्चे तो लगते होंगे, और 2 लाख तो मतलब मिनिमम है जो आउट ऑफ इंडिया आप जाओगे तो 2 लाख रुपए तो खर्चे होने ही होने हैं। अब आप सोच करके देखिए, ऐसा व्यक्ति अपनी इनकम शो नहीं कर रहा था, अपनी इनकम शो नहीं कर रहा था, पर फॉरेन ट्रेवल जा रहा था। इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ने कहा बेटा बहुत जाना है तुमको, तुम्हारे लिए या किसी और के लिए भी कर रहे हो, क्योंकि कई लोग गिफ्ट में भी दे देते थे फॉरेन पैकेज। यस, अपनी बच्ची को गिफ्ट में दे दिया, अपने लड़के को गिफ्ट में दे दिया, हमारे तरफ से। खुद के लिए कर रहे हो, किसी और के लिए कर रहे हो, खर्चा 2 लाख से ऊपर जा रहा है, रिटर्न भरो तुम। हाँ, हो सकता है रिटर्न में आपकी टैक्सेबल इनकम ना आए, रिटर्न तो भरो तुम, रिटर्न तो भरो। इसलिए मैंने कहा tax payable is a different concept from filing the return. Next, incurred an expenditure exceeding 1 lakh rupees towards consumption of electricity. अगर आपका इलेक्ट्रिसिटी बिल साल भर में 1 लाख रुपए के ऊपर का आ रहा है तो यस, आपको क्या करना है सर, रिटर्न सबमिट करना है। तो चलिए यहां तक के हम लोग डिस्कस करते हैं 5 लोग जिनको रिटर्न भरना है। फर्म कंपनी जिनको रिटर्न भरना है, other than firm and company अगर उसकी इनकम बेसिक एग्जम्पशन लिमिट से ऊपर है तो। तीसरा आरओआर हैविंग असेट और साइनिंग अथॉरिटी आउटसाइड इंडिया। चौथा इंडिविजुअल एचयूएफ अगर इनकी income before claiming deduction and exemption under 54 series exceed basic exemption limit. पांचवा, अगर कोई व्यक्ति डिपॉजिट करता है करंट अकाउंट में 1 करोड़ रुपए के ऊपर, या फिर 2 लाख से ऊपर का फॉरेन एक्सपेंडिचर करता है, या फिर इलेक्ट्रिसिटी कंजम्पशन के ऊपर 1 लाख रुपए से ज्यादा खर्चा करता है, इन्हें रिटर्न सबमिट करना है। फर्दर कुछ और लोगों के लिए पिछले साल रिक्वायरमेंट ऐड की गई कि किन लोगों को रिटर्न सबमिट करना है, कुछ और लोगों के लिए रिक्वायरमेंट ऐड की गई। कौन कौन है सर ये लोग? पहला, अगर कोई व्यक्ति बिजनेस कैरी ऑन कर रहा है, यस, इनका टोटल सेल्स एक्सीड कर जाता है 60 लाख रुपीस से। यस, अगर कोई व्यक्ति बिजनेस कर रहा है, इनका सेल्स 60 लाख रुपीस से एक्सीड कर रहा है, इन्हें रिटर्न भरना है। अगर कोई व्यक्ति प्रोफेशन में है।
अगर कोई व्यक्ति का है प्रोफेशन, ये देखिए यहाँ पे बिजनेस वर्ड आ गया है, इसको आप थोड़ा सा रेक्टिफाई कीजिए, यहाँ पे प्रोफेशन वर्ड होना चाहिए। अगर कोई व्यक्ति प्रोफेशन के अंदर में है और सर उनका ग्रॉस रिसीट 10 लाख रुपीस से ऊपर जा रहा है, उनका ग्रॉस रिसीट 10 लाख रुपीस से ऊपर जा रहा है, तो आपको रिटर्न सबमिट करना है। यस सर। नेक्स्ट, अगर कोई इंडिविजुअल है जिसकी एज 60 से ज्यादा है at any time during the previous year, that is senior citizen, इनका टीडीएस टीसीएस अगर 50,000 से ऊपर है तो इनको रिटर्न भरना है। तो अगर कोई सीनियर सिटीजन है जिनका टीडीएस टीसीएस 50,000 से ऊपर कटा है, इनको रिटर्न भरना है। अदर देन सीनियर सिटीजन अगर इनका टीडीएस टीसीएस 25,000 से भी ऊपर कटा है तो आपको रिटर्न भरना है। मतलब आप समझ रहे हैं, अब सिर्फ इनकम के बेसिस पर रिटर्न भरने की जरूरत नहीं है। अगर आपका टीडीएस भी 25,000 से ऊपर चल जाता है in case of normal person, आपको रिटर्न भरने का रिक्वायरमेंट है। और सीनियर सिटीजन के केस में ये लिमिट कितनी हो जाती है सर? 50,000 हो जाती है। इनफैक्ट अगर आपके बिजनेस या प्रोफेशन के सेल्स या टर्नओवर के बेसिस पे भी इन्होंने क्या किया है, रिटर्न फाइलिंग की रिक्वायरमेंट लेके आई है। अगर कोई व्यक्ति का सेविंग अकाउंट है और उस सेविंग अकाउंट में 50 लाख से ज्यादा डिपॉजिट हो रहा है, अगर किसी व्यक्ति का सेविंग अकाउंट है और इस सेविंग अकाउंट में, ये saving account in one और मोर सेविंग बैंक अकाउंट, यस, एक या एक से ज्यादा सेविंग बैंक अकाउंट है किसी भी पर्टिकुलर बैंक में, वहां पे डिपॉजिट 50 लाख से ऊपर होता है, यस सर, आपको क्या करना है, रिटर्न सबमिट करना है। यस, ये जो रिटर्न होगा इसे वेरीफाई करना पड़ेगा और इसे बिफोर द ड्यू डेट आपको क्या करना पड़ेगा, सबमिट करना पड़ेगा। तो ये रिटर्न सबमिट करने से पहले आपको वेरीफाई करना पड़ेगा। वेरीफाई करने का मतलब क्या होता है, रिटर्न को साइन या ऑथेंटिकेट करना होगा और आपको क्या करना होगा, इस रिटर्न को ड्यू डेट के अंदर में सबमिट करना होगा। ठीक है सर, एक बार 139 पढ़ो, यही पढ़ो, मेरे साथ ही पढ़ो, तुरंत पढ़ो। डन है सर। चलिए अब रिटर्न फाइलिंग की ड्यू डेट क्या है, इस सेक्शन को लर्न करना है, इस सेक्शन नंबर को लर्न करना है, प्लीज ध्यान से देखते रहिए। इस सेक्शन नंबर को लर्न करना है 139(1)। ये कई जगह पे स्ट्राइक होगा। What are the due date as specified in 139(1)। तो ये 139(1 मतलब क्या है, दिमाग में सेट कर लेना, due date of filing return. Company के लिए ड्यू डेट क्या है सर? कंपनी के लिए ड्यू डेट है 31 October of the assessment year, 31 October of the assessment year. अब आपके लिए फाइनेंशियल ईयर क्या है सर? 23-24। आप लोगों के लिए असेसमेंट क्या है सर? 24-25। तो 31 अक्टूबर 2024 आपके लिए क्या बन जाएगी, डेट बन जाएगी फॉर फाइनेंशियल ईयर 23-24। यस, सो कंपनी अगर है तो कंपनी को क्या करना है सर, रिपोर्ट सबमिट करना है, अपना रिटर्न सबमिट करना है बाय 31 अक्टूबर।
अगर असेसी अदर देन कंपनी है, टैक्स ऑडिट के लिए लायबल है तो भी थर्टी फर्स्ट अक्टूबर, और अगर टैक्स ऑडिट के लिए लायबल नहीं है तो thirty first July of the assessment year. Yes, तो रिटर्न भरने की मेजर दो ड्यू डेट है। एक, अगर आप टैक्स ऑडिट में नहीं आते हैं तो आप थर्टी फर्स्ट जुलाई में आते हैं। अगर आप कंपनी है एंड टैक्स ऑडिट के अंदर में भी आते हैं, टैक्स ऑडिट है या आप कंपनी है, तो आपको thirty first October of the assessment year तक के अपना रिटर्न सबमिट करना है। यस, आई थिंक आप फाइनल में हैं तो आपको ये डेट्स ऑलरेडी याद होगी। एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट, अगर किसी भी व्यक्ति को ट्रांसफर प्राइसिंग रिपोर्ट सबमिट करनी होती है, मान लीजिए अगर ट्रांसफर प्राइसिंग रिपोर्ट सबमिट करने का रिक्वायरमेंट है सेक्शन नाइंटी टू ई के हिसाब से, तो सर आपको जो रिटर्न फाइलिंग की डेट है ये थर्टीथ नवंबर है, थर्टी फर्स्ट अक्टूबर नहीं। फिर ये डेट क्या बन जाती है, थर्टीथ नवंबर बन जाती है। यस और नो? तो this was the due date of filing R O I, return filing की ड्यू डेट है। चलिए सर, हाँ, अब तक हमने क्या किया, चलिए मेरे साथ रिकॉल कीजिए फटाफट। सबसे पहले हमने पढ़ा सेक्शन वन थर्टी नाइन ए, याद करो क्या था वन थर्टी नाइन ए, पैन। फिर हमने पढ़ा वन थर्टी नाइन डबल ए, क्या था मालिक ये, आधार। फिर हमने पढ़ा वन थर्टी नाइन बी टीआरपी। फिर हमने पढ़ा one thirty nine one C exemption from filing return. फिर हमने पढ़ा one thirty nine one A bulk return. फिर हमने पढ़ा section one thirty nine who all are required to file return of income, किन किन लोगों को रिटर्न भरना मैंडेटरी है। फिर हमने पढ़ा one thirty nine one due date of filing return. Exam point of view से अगर मैं बात करूं, एक, दो और तीन, ये तीन चीजें इंपॉर्टेंट है। एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बात करूं, अब तक जितनी चीजें पढ़ाई उनमें ये तीन चीजें इंपॉर्टेंट है। यस, चलते हैं सर नेक्स्ट पार्ट के ऊपर। चलते हैं सर नेक्स्ट पार्ट के ऊपर। आप जब यहां आएंगे तो कुछ और लोग हैं जिनको रिटर्न भरने की रिक्वायरमेंट है। इनके सेक्शंस चालू होते हैं वन थर्टी नाइन फोर ए से लेकर के वन थर्टी नाइन फोर एफ तक के। कुछ और लोग हैं, अलग-अलग एंटिटी के हिसाब से रिटर्न फाइलिंग रिक्वायरमेंट को चेंज किया गया है। सबसे पहले आते हैं one thirty nine four A charitable और रिलीजियस ट्रस्ट। जितने भी चैरिटेबल और रिलीजियस ट्रस्ट है, बात समझिएगा, थोड़ा सा आसान भाषा में समझाऊंगा। चैरिटेबल और रिलीजियस ट्रस्ट जो होते हैं ना बेटा, इनकी इनकम एग्जम्प्ट होती है सेक्शन इलेवन एंड ट्वेल्व के अंदर में। Come on, come again, charitable trust या रिलीजियस ट्रस्ट जो होते हैं इनकी इनकम एग्जम्प्ट होती है सेक्शन इलेवन और ट्वेल्व के अंदर में। यस, अब अगर इनकी इनकम, कोई भी चैरिटेबल या रिलीजियस ट्रस्ट की income before claiming this exemption, before claiming this exemption अगर बेसिक एग्जम्पशन लिमिट से ऊपर है, अगर बेसिक एग्जम्पशन लिमिट से ऊपर है तो इन्हें रिटर्न भरना मैंडेटरी है।
इन्हें रिटर्न भरना मैंडेटरी है। यस और नो? तो मान लीजिए, अ, लेट्स से तिरुमला तिरुपति देवस्थानम ट्रस्ट अपनी इनकम एग्जम्प्ट करते हैं सेक्शन 11 एंड 12 के अंदर में। अब इनकी income before claiming this exemption क्या बेसिक एग्जम्पशन लिमिट से ऊपर है, वे बिफोर ऊपर है, इनको मैंडेटरीली रिटर्न सबमिट करना है। फर्दर जब आप मेरे साथ चैरिटेबल में जाएंगे तो आप एक और चीज समझेंगे, कोई भी चैरिटेबल ट्रस्ट जिसकी इनकम बेसिक एग्जम्पशन लिमिट से ऊपर होती है ना बेटा, इन्हें ऑडिट करना मैंडेटरी होता है। अगर कोई भी चैरिटेबल ट्रस्ट है जिसकी इनकम बेसिक एग्जम्पशन लिमिट से ऊपर है, इन्हें ऑडिट करना मैंडेटरी होता है। अब आप सोच समझ के बताइएगा तीसरा पॉइंट, अगर ऑडिट मैंडेटरी है तो due date of filing return जुलाई होगी या अक्टूबर हो जाएगी? अक्टूबर हो जाएगी। तो इनके लिए जो ड्यू डेट है ऑफ, uh, फाइलिंग आरओआई वो क्या बन जाती है बेटा? 31 अक्टूबर बन जाती है। यस, अगर सेक्शन 272 कहता है अगर चैरिटेबल ट्रस्ट ये कंप्लायंस पूरा नहीं करता, 100 रुपीज फॉर एवरी डे इनके ऊपर क्या लगाई जाएगी? पेनल्टी लगाई जाएगी और साथ साथ में इनके ऊपर फीस भी इंपोज की जाएगी। तो चेक कीजिए, if total income 139 4A, if total income without giving effect to the provision of, without giving effect to the provision of section 11 and 12 exceed maximum amount not chargeable to income tax, then trust is required to file ROI. Audit is also mandatory, right? यहाँ पे if होना चाहिए, if the income exceed basic exemption limit. तो ड्यू डेट क्या बन जाएगी सर? ड्यू डेट बन जाएगी आपकी 31 अक्टूबर। ड्यू डेट क्या बन जाएगी मालिक आपकी? 31 अक्टूबर। अब आते हैं नेक्स्ट सेक्शन के ऊपर, 139 4B। 139 4B पॉलिटिकल पार्टीज के रिटर्न रिक्वायरमेंट्स है। 139 4B पॉलिटिकल पार्टी के रिटर्न रिक्वायरमेंट्स है। देखिए पॉलिटिकल पार्टी और इलेक्टोरल ट्रस्ट जो होते हैं, right, political party and electoral trust जो होते हैं, इनकी इनकम जो होती है ये एग्जम्प्ट होती है under section 13A and 13B। Let us here only talk about political party. Political party की जो इनकम होती है ये एग्जम्प्ट होती है अंडर सेक्शन 13A। आगे चल के आपको एक टॉपिक आएगा टैक्सेशन ऑफ पॉलिटिकल पार्टी, हम वहां डिस्कस करेंगे। अब पॉलिटिकल पार्टी की इनकम एग्जम्प्ट है अंडर सेक्शन 13A। अब रिटर्न रिक्वायरमेंट क्या है? लॉ कहता है अगर एग्जम्पशन क्लेम करने से पहले इनकी इनकम बेसिक एग्जम्पशन लिमिट से ऊपर है, they need to file return on income. तो अगर पॉलिटिकल पार्टी सेक्शन 13A में एग्जम्पशन क्लेम करे उसके पहले इनकी इनकम क्या है बेटा, बेसिक एग्जम्पशन लिमिट से ऊपर है, इन्हें रिटर्न भरना ही है। यस और नो? साथ साथ में पॉलिटिकल पार्टी को ऑडिट कराना मैंडेटरी होता है। अब अगर ऑडिट मैंडेटरी है तो इनके लिए भी ड्यू डेट रिटर्न की क्या बन गई, 31 अक्टूबर। तो चेक कीजिए, if total income without giving effect to the provision of 13A exceeds the amount which is not chargeable to income tax, then PP, that is political party, is required to file ROI. Audit is also mandatory, तो due date क्या बन जाएगी, 31 अक्टूबर। Yes or no मालिक?
फिर आते हैं हम लोग नेक्स्ट रिक्वायरमेंट 139 4C के अंदर में। अब देखिए, आपको पता होगा सेक्शन 10 जो था, एग्जम्पशन टॉपिक आप लोगों ने इंटर में पढ़ा होगा तो यस, सेक्शन 10 जो है बेटा, इसके अंदर में hospital, medical institution, college, school, institution etcetera, इनकी इनकम है exempt under the various subsections of section 10। तो ऐसे सारे लोग जिनकी इनकम एग्जम्प्ट है under the specified subsections of section 10, इनकी इनकम बिफोर क्लेमिंग एग्जम्पशन अगर बेसिक एग्जम्पशन लिमिट से ऊपर है तो इन्हें रिटर्न सबमिट करना है। अब इनमें कुछ लोगों के रिक्वायरमेंट है 31 जुलाई और कुछ लोगों के रिक्वायरमेंट है अक्टूबर, यस और नो। तो अकॉर्डिंगली इनकी ड्यू डेट के हिसाब से इनको क्या करना है, रिटर्न भरना है। पर अगर इनकी इनकम बेसिक एग्जम्पशन लिमिट से ऊपर है बिफोर क्लेमिंग एग्जम्पशन तो ही। तो section is applicable to every hospital, medical institution, school, college institution, infrastructure debt fund, etc. If total income without giving effect to the provision of section 10 exceeds maximum amount not chargeable to tax. जुलाई या अक्टूबर दोनों डेट हो सकती है depending upon the assessee. Non compliance करने पे पेनल्टी भी लगेगी और फीस भी लगेगी। फिर आता है 139 4D, 4E, 4F। अब ये और तीन सेक्शन है। आप जिनको भी डोनेशन देते हैं साइंटिफिक research के लिए, ऐसे इंस्टीट्यूट कवर्ड होते हैं under section 35 of income tax. Section 35 income tax के अंदर में ऐसे इंस्टीट्यूट जो साइंटिफिक research कर रहे हैं वो कवर्ड होते हैं। अब ध्यान से सुनिए, all such institute, college, university which are approved under section 35, इनको मैंडेटरीली रिटर्न सबमिट करना है। तो अगर आप सेक्शन 10 वाले एग्जम्पशन वाले हैं 4C में आएंगे। अगर आप सेक्शन 35 के एग्जम्पशन कैटेगरी वाले स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटी है, आप यू नो 4D में आएंगे और इन्हें रिटर्न भरना है, चाहे प्रॉफिट हो या लॉस हो। 4E बिजनेस ट्रस्ट, आप आगे जाके समझेंगे बिजनेस ट्रस्ट नाम का एक चीज होता है। तो अगर कोई बिजनेस ट्रस्ट है, they need to file return mandatorily. Business trust दो प्रकार के होते हैं, एक होता है रीट, दूसरा होता है इनविट। यहाँ पे आपको दिख रहा है रीट और इनविट। हो सकता है पहली बार ये फास्ट ट्रैक पढ़ रहे हो, आपको इसके फुल फॉर्म नहीं पता हो, hold on, there is something called as business trust, return भरना मैंडेटरी है। नेक्स्ट है इन्वेस्टमेंट फंड, इनको हम कहते हैं AIFs। ये भी आगे एक पूरा का पूरा चैप्टर है, ऑल्टरनेटिव इन्वेस्टमेंट फंड बोला जाता है। तो ये जो AIFs होते हैं ना, इनमें तीन कैटेगरी होती है, कैटेगरी 1, कैटेगरी 2, कैटेगरी 3, ऐसे तीन कैटेगरी होती है। ऑल्टरनेटिव इन्वेस्टमेंट फंड्स को रिटर्न भरना क्या है बेटा, मैंडेटरी है। रिटर्न भरना क्या है बेटा, मैंडेटरी। तो 4A, 4B, 4C इन्हें रिटर्न तभी भरना है जब एग्जम्पशन क्लेम करने से पहले इनकी इनकम बेसिक एग्जम्पशन लिमिट से ऊपर हो। 4D, 4E, 4F return भरना है, प्रॉफिट हो या लॉस हो। Are you getting the point? चलिए एक बार क्विकली असेस कीजिए वापस।
चलिए डन। तो ये थे रिटर्न फाइलिंग रिक्वायरमेंट। 139 में लिखा है, 4A से लेकर के 4F में लिखा है किन किन को रिटर्न सबमिट करना है। जो इसके अंदर में नहीं आ रहे क्या वो भी रिटर्न भर सकते हैं? यस, वॉलेंटरीली तो आप कभी भी भर सकते हो। तो जो इनमें नहीं आ रहे वो भी रिटर्न वॉलेंटरीली कभी भी भर सकते हैं, कोई तकलीफ नहीं है। मान लो अगर आपने रिटर्न सबमिट नहीं किया ड्यू डेट पे, तो क्या सर हम कभी रिटर्न सबमिट नहीं कर पाएंगे? ये तो गलत है, because there is also concept of belated return. क्योंकि क्या होता है, कई बार हम हमारे लव्ड वंस को उनके एक्चुअल बर्थडे पे विश करना भूल जाते हैं, अगले दिन याद आता अरे यार शिट इनका बर्थडे था, कोई बात नहीं बीलेटेड विश कर दो बस। इसीलिए एक और कंसेप्ट आया belated return, section 139 subsection 4, belated return. अगर आप रिटर्न टाइम पे नहीं भर पाए, दैट इज जुलाई अक्टूबर, तो आप बीलेटेड रिटर्न भी सबमिट कर सकते हैं। यस, कब तक के करनी है, कब तक के करना होगा? 3 months prior to the end of assessment year. Assessment year खत्म होने से 3 महीने पहले। मतलब अंडरस्टैंड करते हैं, रिटर्न कब तक के भरना था? रिटर्न आपको भरना चाहिए था जुलाई तक के, या एज द केस में भी अक्टूबर तक के, बराबर है। आप अक्टूबर तक के नहीं भर पाए, नवंबर एंड दिसंबर आपके पास और 2 महीने हैं, या फिर जुलाई से लेकर दिसंबर तक के पास आपके पास टाइम है, आप बीलेटेड रिटर्न सबमिट कर दीजिए। 3 months before the end of assessment year बोला है। क्या बोला है बेटा? 3 months before the end of assessment year बोला है, यानी डेट बन जाती है 31 दिसंबर, जनवरी फरवरी मार्च, 3 मंथ्स को एक्सक्लूड करके, और before completion of assessment whichever is earlier. So any person who has not furnished the return within the time allowed to him may furnish the return 3 months prior to the end of relevant assessment year or before completion of assessment, whichever is earlier. Let us understand. Financial year 23-24, suppose करते हैं डेट ऑफ फाइलिंग जो थी ये थी 31 जुलाई 2024। इनका रिटर्न फाइलिंग का डेट क्या होगा? 31 जुलाई 2024। तो आपका बीलेटेड रिटर्न सबमिट करने का टाइम लिमिट कब तक क्या आ सकता है सर? 31 दिसंबर 2024। यस, 31 दिसंबर 2024 तक के ये अपना बीलेटेड रिटर्न क्या कर पाएंगे? सबमिट कर पाएंगे। यस और नो? अब देखिए हम ह्यूमन हैं, ह्यूमन है मतलब एरर तो होगा ही, ह्यूमन है तो गलतियां तो होंगी। कुछ गलतियां खैर लाइफ में बहुत अच्छी होती है और कुछ गलतियों के लिए तो आप भी सर पटकते होंगे कि क्यों ही किया, बराबर है कि नहीं, क्यों ही किया। तो बस इसीलिए गलतियां होगी, इनकम टैक्स मौका जरूर देता है, जिंदगी देना दे, इनकम टैक्स जरूर मौका देता है आपके रिवाइज रिटर्न को सबमिट करने का। इनकम टैक्स क्या करता है बेटा? रिवाइज रिटर्न को सबमिट करने का मौका जरूर देता है। And that's why There is another concept, section 139 subsection 5 revised return. There is another concept, section 139 subsection 5 revised return. Revised return कब सबमिट कर सकते हो? जब आपने ओरिजिनल रिटर्न सबमिट किया होगा, क्योंकि आपने कुछ सबमिट किया होगा उसी को तो आप क्या करने जा रहे हो, चेंज करने जा रहे हो। तो revise return can be submitted when original return is filed. Done, point number 1। आपके मन का दूसरा सवाल, सर एक रिटर्न कितने बार रिवाइज हो सकता है? एक रिटर्न कितने बार रिवाइज हो सकता है? Sir return can be revise n number of times. तो विद इन द टाइम लिमिट आप एन नंबर ऑफ टाइम उस रिटर्न को क्या कर दीजिए, रिवाइज कर दीजिए, कोई तकलीफ नहीं है। तीसरा पॉइंट, सर समझिए मैंने ओरिजिनल रिटर्न भी डाला और रिवाइज रिटर्न भी डाला, इनकम टैक्स डिपार्टमेंट असेसमेंट करने के लिए कौन सा उठाएगा, ओरिजिनल वाला या रिवाइज वाला? तो इसके ऊपर धमपुर शुगर मिल्स का एक केस है, धमपुर शुगर मिल्स का एक केस है जो कहता है revise return replaces the original return. The moment आपने रिवाइज रिटर्न डाला, ओरिजिनल रिटर्न आप कहीं पे भी कंसिडर नहीं होगा। तो revise return replaces the original return, you know, you know original return. Dhampur sugar mills का क्या है बेटा, केस है। अच्छा जी सर, सर ये रिवाइज रिटर्न कब तक सबमिट किया जा सकता है? टाइम लिमिट इज सेम, जो बीलेटेड का टाइम लिमिट था वही रिवाइज का टाइम लिमिट है, that is 3 months prior to the end of assessment year और before completion of assessment, whichever is earlier. तो where return is filed under 139(1) normal return, 139(3) loss return, 139(4) belated return can be revised if discovered any omission or wrong statement in the return filed. खैर आप तो आर्टिकलशिप करे में आपको तो पता ही होगा, क्लाइंट से लास्ट डे तक के डेटा मांगते रहते हो, भाई डेटा दे दे, डेटा दे दे, वो डेटा देता नहीं। तो ऐसे केस में आप क्या करते हो, उसका रिटर्न पिछले साल का उठाते हो, 15% एडिशन करके ठोक देते हो, फिर बाद में 3 महीने बाद उसकी नींद खुलती, अरे रिटर्न भी भरना था ना, फिर वो आता, हम उसके रिटर्न को क्या करते, रिवाइज करते। खैर अब तो आपका ये प्रैक्टिस भी होगा। तो 3 months before the end of assessment year और before completion of assessment, whichever is earlier, whichever is earlier. अच्छा जी sir, revise return replaces the original return. Return can be revised even after receipt of intimation under 143(1). There is no restriction on revision number of times. Original return, belated return, loss return, revised return, all can be revised. इसका मतलब ये है सर क्या रिवाइज रिटर्न फिर एक बार रिवाइज हो सकता है? यस। सर क्या बीलेटेड रिटर्न रिवाइज हो सकता है? यस। सर क्या लॉस रिटर्न रिवाइज हो सकता है? यस। आपने इसके पहले कभी भी कोई रिटर्न डाला है, ये रिवाइज हो सकता है। यस और नो? ये केस लॉ है। देखिए मैं जनरली ना आपको सेक्शन याद करने बोलता हूं, ना आपको केस लॉ याद करने बोलता हूं, क्योंकि ये कंप्लीटली इररिलेवेंट एक्टिविटी है। इतने सारे सेक्शन और इतने सारे केस लॉ आप याद नहीं रख सकते। पर हाँ, मैं आपसे कहता हूं कि कुछ चीजों को तो जिसको आपको याद करना ही है, उनमें ये एक केस लॉ है God's India. Multiple time CA CMA examination में पूछा गया केस लॉ है। अंडरस्टैंड करिए केस के अंदर में क्या था। असेसी ने रिटर्न फाइल किया and after filing the return he just come to know that he has failed to claim certain deductions and exemption. So what he did, he just wrote a letter to the assessing officer indicating that I have failed to claim certain deduction and exemption, kindly allow me. AO has completed the assessment without even checking the letter. AO ने क्या कर लिया, असेसमेंट कंप्लीट कर लिया और इस लेटर पे बिल्कुल ध्यान नहीं दिया। असेसी कोर्ट में क्या बोले, मैं अग्रीड हूं, मैंने तो आपको लेटर लिख के इंटीमेट किया था कि मेरी से गलती हुई है, प्लीज आप कंसिडर कर लीजिए, प्लीज आप सुधार लीजिए। It has held by the court that अगर आपको कोई भी गलती सुधारना है, if there is an error और omission in the return file, वो सिर्फ एक ही मैकेनिज्म से सुधर सकता है, वो है रिवाइज रिटर्न। किसी लेटर या स्टेटमेंट को देकर के आप रिटर्न रिवाइज नहीं कर सकते, आपको बाकायदा रिवाइज रिटर्न रूट से ही जाना पड़ेगा किसी भी चीज को रेक्टिफाई करने के लिए। और यही चीज यहाँ पे हेल्ड हुई कि कोई फ्रेश क्लेम नहीं किया जा सकता जब तक कि आप रिवाइज रिटर्न सबमिट ना कर दें। तो आपको किसी भी तरीके का फ्रेश क्लेम करना है, आपको रिवाइज रिटर्न सबमिट करना मैंडेटरी है। A fresh claim before AO can be made by filing a statement or a letter? No. A fresh claim can't be made before AO by filing a letter. A fresh claim can be made before AO only by filing a revised return. Yes or no? हालांकि जब हम आगे जाएंगे तो मैं इन दो लाइन पे आपको वापस लेके आऊंगा कि सीआईटी अपील और आईटीएटी के पास जब आप जाते हो तब आपको रिटर्न सबमिट करने की जरूरत नहीं पड़ती, तब आपको रिटर्न सबमिट करने की जरूरत नहीं पड़ती। Is that done? So this was belated return and revised return. Check once, दोनों का टाइम लिमिट क्या है बेटा? सेम। डन है सर? चलिए आइए अब चलते हैं हम नेक्स्ट रिटर्न के ऊपर, लॉस रिटर्न। सेट ऑफ नाम का एक चैप्टर आप लोगों ने पढ़ा था। सेट ऑफ नाम के चैप्टर में हमने देखा था कि अगर PGBP loss, capital gain loss या loss from owning and maintaining horse races वाला लॉस को अगर आपको कैरी फॉरवर्ड करना है तो आपको रिटर्न टाइम पे भरना जरूरी है। याद है आपको? बस यही वो सेक्शन है कि बॉस अगर आपको PGBP loss, capital gain loss and loss from owning and maintaining horse races को अगर आपको क्या करना है सर, कैरी फॉरवर्ड करना है, तो ये लॉस रिटर्न आपको सबमिट करना है। ये लॉस रिटर्न सर कब तक सबमिट करना है? Before the due date of filing ROI. मतलब 139(1 के टाइम लिमिट में जो ड्यू डेट दी है उसके पहले ही आपको क्या करना है, लॉस रिटर्न को सबमिट करना है। अच्छा जी सर, सर ये जो लॉस आप दे रहे हैं ये कौन से ईयर के लिए भरना है? मतलब हम मेरे इस क्वेश्चन को पहले ध्यान से समझिए। 2022-23 में लॉस आया, इस साल के रिटर्न भर दिया, लॉस कैरी फॉरवर्ड हो गया। 22-23 के आगे वाले साल के अंदर में 22-23 में लॉस आया, आपने रिटर्न भर दिया, नेक्स्ट ईयर के अंदर में ये लॉस सेट ऑफ नहीं हो पाया, आपने रिटर्न भी नहीं भरा, क्या नेक्स्ट ईयर में फिर से कैरी फॉरवर्ड हो पाएगा?
Well the answer is yes. जिस साल लॉस आता है उसी साल आपको क्या करना है, पहला लॉस रिटर्न भरना है। उसके आगे के ईयर्स में आप भरे या ना भरे डजेंट मैटर, उसके आगे के ईयर्स में आप सबमिट करें या ना करें डजेंट मैटर। तो चेक करिएगा, if a person wish to carry forward the loss under the head of PGBP, capital gain and owning maintaining horses, then he may furnish a loss return within the time prescribed under 139(1). If the loss return is not filed, loss will not be allowed to be carried forward. However, HP and unabsorbed depreciation can be carried forward even if the return is not filed on time. तो HP का लॉस और unabsorbed depreciation वाले जो चीज है ये आप कैरी फॉरवर्ड कर सकते हो, भले ही आपने रिटर्न टाइम पे फाइल नहीं किया तो भी। यस, अच्छा जी sir. Next point, any return which has been lost, the return for the first year of loss is required to be, you know, carried forward, covered under this section. तो गोविंद नागर शुगर मिल्स में हम लोगों ने देखा था कि भैया फर्स्ट ईयर ऑफ लॉस में आपको क्या करना है, रिटर्न सबमिट करना है। अच्छा जी, एक केस लॉ है East Asiatic Company India Private Limited का, राइट। ये कहता है कि भैया अनएब्जॉर्ब्ड डेप्रिसिएशन कैरी फॉरवर्ड हो सकता है भले ही आपने रिटर्न टाइम पे फाइल नहीं किया। तो वही अभी हम ऊपर देख के आए कि एचपी और अनएब्जॉर्ब्ड डेप्रिसिएशन केस लॉ में सिर्फ डेप्रिसिएशन लिखा हुआ है, हालाँकि एचपी के लिए भी रूल है। फिर एक और केस है सीआईटी वर्सेस हरियाणा होटल। इस केस लॉ में ये हेल्ड हुआ था अनएब्जॉर्ब्ड डेप्रिसिएशन को आप कैरी फॉरवर्ड कर सकते हो भले ही आपने रिटर्न फाइल किया या रिटर्न फाइल नहीं किया। तो unabsorbed depreciation can be carried forward even if no return has been filed by the assessee. Yes, अच्छा जी सर, इस साल से, इस साल से, अ, यू नो एक प्रोविजन ऐड हुई है, एक प्रोविजन ऐड हुई है। इस प्रोविजन को जरा ध्यान से देखिए, चेक करिए क्या ऐड हुआ है। ओके, सो अगर मैं लॉस रिटर्न की बात करूं तो लॉस रिटर्न के अंदर में इस साल एक मॉनेटरी लिमिट भी आई है कि लॉस रिटर्न को असेस जो करेंगे वो कौन करेंगे। तो यहाँ पे एक, अ, लिमिट लेकर के आए हैं सर लॉस रिटर्न के लिए अप टू 50 लाख वाले जो केसेस हैं that will be handled by CIT और PCIT। 50 lakh to 2 crore के लॉसेस वाले cases will be handled by CCIT। 2 crore to 3 crore वाले केसेस प्रिंसिपल CCIT and 3 करोड़ से ऊपर वालों का जो पावर है ये किसके हाथ में दिया गया है, CBDT के हाथ में दिया गया है। यस, चलिए, तो ये था आपका लॉस रिटर्न नाम का कॉन्सेप्ट। तो अब तक हम लोगों ने क्या-क्या देखा है, चलो एक बार फिर से देख लो। अब तक हम लोगों ने क्या-क्या देखा है, हम लोगों ने देखा है 139A, बोलो जल्दी से, पैन। फिर था 139 डबल ए, क्या था बेटा, आधार। 139B that is return filing through 3RP। 139 1C that is exemption from filing return. 139 1A that is bulk return, याद आ रहा है आपको। फिर हमने देखा 139 किन किन लोगों को रिटर्न फाइल करना मैंडेटरी है। फिर हम लोगों ने देखा 139 1 due date for filing return. Then हम लोग गए 139 you know 4A to 4F की सीरीज के अंदर में, जहां पे हम लोगों ने देखा चैरिटेबल ट्रस्ट हो गया, पॉलिटिकल पार्टी हो गया, institution covered under section 10, institution covered under section 35, you know business trust and investment funds, right. फिर हम लोगों ने देखा 139, uh, 3 that is loss return, 139 4 belated return, 139 5 revise return. यहां तक के सारे पॉइंट हम लोगों ने अब तक के देखे हैं। डन है मालिक, बढ़ते हैं आगे, बढ़ते हैं आगे, राइट। सर अगर रिटर्न फाइल नहीं किया, अभी यहां तक तो हम लोगों ने देखी है कि भैया हाँ नॉर्मल रिटर्न हो सकता है, बल्क रिटर्न हो सकता है, रिवाइज रिटर्न हो सकता है, पर मान लीजिए हम लोगों ने रिटर्न ही फाइल नहीं किया तो सर क्या हो जाएगा? नहीं मतलब क्या हो जाएगा रिटर्न ही फाइल नहीं किया तो? देखिए अंडरस्टैंड कीजिए सर, अगर आप रिटर्न भर देते हैं तब तो ठीक है, टाइम पे भर देते हैं तब तो ठीक है, लेकिन अगर आप रिटर्न नहीं भरते या रिटर्न को टाइम पे नहीं भरते तो there are certain consequences which need to be followed. First there will be interest under 234A। In fact अगर रिटर्न टाइम पे नहीं भरा 139(1 के तहत तो आपका इंटरेस्ट चालू हो जाता है 234A के तहत। यस, इनफैक्ट जब आप बिलेटेड रिटर्न भी भरते हैं ना सर, तो 234A का तो इंटरेस्ट आता ही आता है, क्योंकि ये रिटर्न टाइम पे फाइल नहीं हुआ है। तो बिलेटेड रिटर्न भी जब आप सबमिट करेंगे तो 234A का इंटरेस्ट आएगा ही आएगा। सेकंड इज फीस। आप जब रिटर्न नहीं भरते तो 234F का क्या लगता है सर? फीस लगता है। इसके साथ साथ लॉस जो है वो कैरी फॉरवर्ड करने नहीं मिलेंगे, क्योंकि लॉस रिटर्न का बेसिक कंसेप्ट क्या था कि अगर आपको लॉस को कैरी फॉरवर्ड करना है तो रिटर्न को टाइम पे सबमिट करना जरूरी है, तो लॉस कैरी फॉरवर्ड करने नहीं मिलेगा। Then right to revise the return is lost. मान लीजिए अगर आपने रिटर्न सबमिट ही नहीं किया, यस लेट सबमिट किया तब तो ठीक है, रिटर्न अगर सबमिट ही नहीं किया तो आप जो रिवाइज रिटर्न वाला कॉन्सेप्ट है ये फॉलो नहीं कर पाएंगे। डिपार्टमेंट एक्शन ले लेगा 142.1, 142.1 क्या था, आपको रिटर्न भरने बोलेगा। 144 आप पे बेस्ट जजमेंट असेसमेंट कर देगा, राइट, या 148 रीअसेसमेंट ओपनिंग्स हो सकती है, और साथ साथ में आपके ऊपर 276 डबल सी के हिसाब से क्या हो सकता है सर, प्रोसिक्यूशन भी हो सकता है। यस, अभी जो 234A का इंटरेस्ट है वो हम यहां नहीं पढ़ेंगे, इंटरेस्ट नाम का एक पूरा का पूरा टॉपिक दिया है। आप मेरे साथ जैसे आएंगे, आप इधर इंटरेस्ट यू नो इंडेक्स देखेंगे तो आपको आगे एक चैप्टर नंबर 23 मिलेगा। यहाँ पे 234A, B और C तीनों इंटरेस्ट हम लोग यहाँ देखेंगे, राइट। तीनों इंटरेस्ट हम लोग कहाँ देखने वाले हैं, वहां देखेंगे। तो एज ऑफ नाउ 234A के बाजू में आप लिख दीजिए रेफर इंटरेस्ट।
बराबर। रिटर्न अगर आपने टाइम पे फाइल नहीं किया तो नेक्स्ट चीज जो लगती है वो लगती है 234F का फीस। चलिए आइए फटाक से देखते हैं। 234F का fees. If the return is not filed on time और the return is not filed at all, right, in order to file the return आपको क्या करना पड़ेगा, फीस भरनी पड़ेगी। फीस कितनी है सर? मात्र फीस है 5000 रुपए। The fees is 5000 rupees, but if the income does not exceed 5 lakh the fees is 1000। तो भैया दो क्राइटेरिया है, आपने रिटर्न टाइम पे नहीं भरा तो इसके बाद आपको क्या लगेगा, फीस लगेगा। अब ये फीस कितनी है, इनकम अगर 5 लाख रुपए तक की है the fees is 1000, otherwise the fees is 5000, game over. तो the fees is 5000 rupees. However, if the total income does not exceed 5 lakh, then fees cannot exceed 1000 rupees. Yes or no? Benefit of carry forward वाला पॉइंट हम लोग आगे देखेंगे। Revise return we have already done and department action assessment procedure के अंदर में आएगा। चलिए मान लीजिए आपने रिटर्न सबमिट किया। Coming to the next concept, coming to the next concept, the next concept is defective return. Everybody, section 139 subsection 9 defective return. Suppose कीजिए आपने रिटर्न भरा, be it regular return, be it loss return, be it belated return और be it a revised return. अगर आपने रिटर्न सबमिट किया, राइट, इस रिटर्न में अगर कोई डिफेक्ट होगा तो ये डिफेक्ट आपको कम्युनिकेट किया जाएगा। ये जो डिफेक्ट है ये आपको क्या किया जाएगा, कम्युनिकेट किया जाएगा। So if the return is filed and AO comes across any defect in the return filed, then he will communicate the defect and will ask you to rectify the defect within certain number of days. If the defect is rectified within certain number of days, the return will be considered as valid return. If the return cannot be rectified within certain number of days, the return will be called as invalid return and it will be assumed that return is not filed. So ROI will be considered as, as defective unless the column proof of tax payment, audit report, if submitted, rectify the defect within the time specified in the notice, which is generally 15 days. If the return is rectified, it's a valid return. If the return is not rectified, it will be called as a invalid return. तो जब भी आप रिटर्न सबमिट कर रहे हैं, make sure all columns are filled, proof of payment is attached, audit report if any is attached. If they are not attached, the return is considered as defective. A defect within the time limit सुधार दीजिए, valid, otherwise invalid. Yes, exam point of view not so relevant. Is that done? अब हमने देखा था, नेक्स्ट सेक्शन पे आइए, सेक्शन 140। हमने देखा था कि कोई भी रिटर्न जब सबमिट होता है, कोई भी रिटर्न जब सबमिट होता है, इस रिटर्न को आपको वेरीफाई करने की जरूरत है। Now section 140 is relatively old section, जो आप आज प्रैक्टिकली आर्टिकलशिप में रहेंगे तो आपको समझ में आएगा। अब ये सेक्शन वैसे फॉलो नहीं होता जिस सेक्शन के ऑब्जेक्टिव से इसे लाया गया था।
अर्लियर ये होता था कोई भी रिटर्न जब सबमिट होता था तो आपको उसे साइन करके देना पड़ता था, आपको उसे सबमिट करना पड़ता था साइन करके। यस, अब over the period of time ये साइनिंग सिस्टम हट गया, उसके बाद में डीएससी आ गया, अब डीएससी सिस्टम भी हट गया, आधार बेस्ड ओटीपी या तो ऑनलाइन बैंकिंग बेस्ड ओटीपी आने लग गए। तो ये सेक्शन अब इतना रेलेवेंट नहीं रहा जिस पॉइंट से इसको लाया गया था। यस, तो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से आप इसको बाजू कर सकते हैं। हाँ, लेकिन वेरिफिकेशन की आज भी जरूरत पड़ती है। अब तो ओटीपी बेस्ड वेरिफिकेशन है, जो नंबर वहां पे दिया होगा उस बेसिस पे ओटीपी वेरीफाई कर दिया तो ये मान लिया जाएगा आपका रिटर्न क्या हो चुका है, verify. But still section is there, तो पढ़ना तो पड़ेगा ही। सेक्शन 140 कहता है कि sir who will verify the return, आखिर ये जो रिटर्न है इसे वेरीफाई करके साइन कौन करेगा, that all the particulars which are given in the return are true and correct, इसे वेरीफाई कौन करेगा? तो सर इंडिविजुअल के केस में जनरली वो खुद वेरीफाई करते हैं। मान लीजिए अगर वो इंडिया में नहीं है तो उनके बिहाफ पे कोई भी पर्सन जो ऑथराइज्ड है वो सबमिट कर सकते हैं। अगर कोई व्यक्ति है जो मेंटली इनकैपेसिटेड है तो इनके केस में कोई भी कंपीटेंट पर्सन साइन कर सकते हैं, और इन अदर केसेस कोई भी ऑथराइज्ड पर्सन क्या कर सकते हैं, साइन कर सकते हैं। नेक्स्ट सर एचयूएफ के केस में क्या करेंगे? सर कर्ता will verify the HUF, uh, return, but अगर कर्ता अवेलेबल नहीं है या कर्ता एब्सेंट है तो इस केस में कोई भी बंदा, कोई भी बंदा जो एडल्ट मेंबर है फैमिली का वो रिटर्न को वेरीफाई कर सकता है। What about companies? Companies के केस में हर रिटर्न को एमडी वेरीफाई करते हैं। एमडी अगर अवेलेबल नहीं है तो एनी अदर डायरेक्टर जिनको क्या किया गया है, प्रिस्क्राइब किया गया है, या कंपनी इंडिया में नहीं है, रजिस्टर्ड इंडिया में नहीं है, तो जो भी व्यक्ति इंडिया में उनका पावर ऑफ अटॉर्नी होल्ड कर रहा है वो क्या कर सकता है, वेरीफाई कर सकता है रिटर्न को। यस, अगर कंपनी लिक्विडेशन प्रोसेस के अंदर में है तो liquidator has to verify, the liquidator has to verify the return. फिर आते हैं एलएलपी के केस में। वी ऑल नो एलएलपी के केस में जो रिटर्न वेरीफाई करेगा वो कौन होगा बेटा, डेजिग्नेटेड पार्टनर। अगर डेजिग्नेटेड पार्टनर अवेलेबल नहीं है तो एनी अदर ऑथराइज्ड पार्टनर क्या कर सकते हैं, वेरीफाई कर सकते हैं। लोकल अथॉरिटी के केस में जो प्रिंसिपल ऑफिसर है अपॉइंट किया गया वो यू नो रिटर्न को वेरीफाई करेंगे। पॉलिटिकल पार्टी के केस में CEO of the political party को क्या करना है, रिटर्न को वेरीफाई करना है। एओपी के केस में एनी मेंबर और प्रिंसिपल ऑफिसर अपना रिटर्न वेरीफाई करेंगे। Any other person who is competent to sign. अगर मान लीजिए आपने आईबीसी अप्लाई किया हुआ है तो जो भी इंसॉल्वेंसी प्रोफेशनल अपॉइंट किए गए हैं वो इस रिटर्न को क्या करेंगे सर, वेरीफाई करेंगे। यस, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से अगेन ये सेक्शन इतना काम का नहीं है, बट हाँ आज जो वेरिफिकेशन होता है ये ओटीपी बेस्ड होता है, तो यू नो एग्जैक्टली आपको साइन करने की जरूरत नहीं होती। डीएससी वाला सिस्टम भी है तो आप डीएससी अप्लाई कर दीजिए, विषय खत्म हो जाता है। Is that done? Yes sir. ये एक सेक्शन था, सेक्शन 272B, ये रिलेटेड है पैन से, जो हम लोग ऑलरेडी पढ़ चुके हैं कि अगर पैन रिलेटेड कंप्लायंस नहीं किया, फॉर एग्जांपल पैन एप्लीकेशन नहीं किया, पैन सबमिट नहीं किया, रॉन्ग इंफॉर्मेशन पैन के साथ प्रोवाइड करी, तो ऐसे केस में पेनल्टी कितने की लग सकती है, 10,000 for each such default. Penalty कितने की लग सकती है सर, 10,000 फॉर ईच सच डिफॉल्ट।
अब अगर आप ध्यान से देखेंगे ये सारी चीजें पढ़ने के बाद अब मेरे पास एक ही चीज बचती है जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काम की है, वो है अपडेटेड रिटर्न। यस, अब मैं इसे वापस से क्या मार्क कर रहा हूं सर, इंपॉर्टेंट मार्क कर रहा हूं, updated return. Yes, check it out, done है सर। चलिए अब इस लास्ट कंसेप्ट पे आते हैं अपडेटेड रिटर्न के। ये अपडेटेड रिटर्न बिल्कुल नया आया है, फ्रेश आया है और इसके ऊपर क्वेश्चन एक्सपेक्टेड है, इसके ऊपर क्वेश्चन एक्सपेक्टेड है। अब ये अपडेटेड रिटर्न क्या है, देखिए एक इशू था जिसको रिजॉल्व करना बहुत ज्यादा जरूरी था। मान लीजिए रिटर्न फाइल नहीं किया, इंटरेस्ट तो लगता ही लगता था, यस टू थर्टी फोर ए का, साथ साथ में फीस भी लग जाती थी। और उसके बाद में क्या होता था, मान लीजिए अगर कोई असेसी जेन्युइन है और उसका कोई इनकम कंसिडर करना रह गया है, अब होता यह था कि उसके ऊपर directly under reporting miss reporting की पेनल्टी लग जाती थी। यस, उसके ऊपर अंडर रिपोर्टिंग मिस रिपोर्टिंग की पेनल्टी लग जाती थी और ये बहुत you know, प्रोलॉन्ग्ड केस बन जाता था, प्रोलॉन्ग्ड केस बन जाता था। ये बात निर्मला सीतारमन जी को समझ में आई। फर्दर रिवाइज रिटर्न का भी जो टाइम लिमिट दिया है वो बहुत कम है। अंडरस्टैंड दिस, रिटर्न भरने का टाइम लिमिट हुआ जुलाई या अक्टूबर, दिसंबर के अंदर तो आपको रिवाइज रिटर्न भर देना है, दो महीने का टाइम मिलता है। कई बार ऐसा नहीं होता, असेसी को ध्यान में आता है एक साल बाद या यू नो सात आठ महीने बाद, डेढ़ साल बाद कि यार मेरा ये पर्टिकुलर कंसेप्ट रह गया था या ये पर्टिकुलर इनकम तो मैंने शो ही नहीं की थी। जैसे मैं आपको एक छोटा सा एग्जांपल देता हूं, यू नो <clears throat> कई बार ऐसा होता है व्यक्ति स्टॉक ट्रेडिंग करता है, ठीक है, अमूमन उसको जब कहीं से न्यूज मिलती है, कहीं कुछ मिलता है तो वो स्टॉक ट्रेडिंग कर देता है। स्टॉक ट्रेडिंग कर लिया, प्रॉफिट बना दिया, उसके बाद में वो अपने कामों में बिजी हो गया और उसको याद ही नहीं रहा कि ऐसी कोई इनकम कंसिडर करनी थी, बराबर। अब ये इनकम जो थी, जो उसने कमाई थी, ये एज इट इज रह गई और इसने रिटर्न में कंसिडर ही नहीं किया। सैलरीड एम्प्लॉयड रिटर्न में कंसिडर ही नहीं हुआ, उसने दिया ही नहीं अपने लोगों को डिटेल्स। अब देखिए हुआ क्या, यहां पे अनइंटेंशनल मिस्टेक था, लेकिन इस चक्कर में जब भी एओ के सामने ये चीज आ जाएगी, ये अंडर रिपोर्टिंग मिस रिपोर्टिंग में आ जाएगी। अब ऐसे केस में वो जब तक के बेचारे को याद आएगा, मान लो उसको जनवरी फरवरी में याद आया, वो बोलेगा अरे यार शिट, मेरा तो रिवाइज रिटर्न का भी टाइम लिमिट खत्म हो गया। ऐसे केस में क्या किया गया, डायरेक्ट पेनल्टी लगाने के जगह असेसी को कहा गया कि भैया इसको एक और मौका देते हैं और एक और मौका दे करके उससे कुछ एडिशनल टैक्स भरवा करके उसको यू नो अपनी चीजों को रेगुलराइज करने का मौका देते हैं। Let's give them chance again. तो इन्हें अपने रिटर्न को अपडेटेड रिटर्न सबमिट करने का मौका मिला। अब ये अपडेटेड रिटर्न करने के कई लोगों के मन में ये आता है कि यार updated return can be filed only by the person who has earlier filed the return. Well, this is not right guys. Updated return can be filed even if you have not filed the return for that particular assessment year. तो उस पर्टिकुलर असेसमेंट के लिए आपने रिटर्न भरा हो या नहीं भरा हो डजंट मैटर, आप उसका अपडेटेड रिटर्न सबमिट कर सकते हैं। जब ये अपडेटेड रिटर्न का कंसेप्ट लाया तो इसके साथ कई रिस्ट्रिक्शन लाए। दैट मींस कई सिचुएशंस के अंदर में आप अपडेटेड रिटर्न सबमिट नहीं कर पाएंगे, तो you have to make sure कि आप अपडेटेड रिटर्न जो करें राइट, ये, अ, यू नो चेक कर लें कि भैया आप कहीं उस निगेटिव लिस्ट के अंदर में तो नहीं आ रहे हैं। आइए सबसे पहले यू नो निगेटिव लिस्ट पढ़ लेते हैं। सबसे पहले हम लोग क्या कर लेते हैं, निगेटिव लिस्ट पढ़ लेते हैं कि कब कब अपडेटेड रिटर्न सबमिट नहीं हो सकता। एंड बिलीव में आपको अगर क्वेश्चन आएगा ना तो वो इसी के ऊपर आएगा कि भैया अपडेटेड रिटर्न कब सबमिट नहीं हो सकता, क्योंकि यही एक ऐसी चीज है जो इसके अंदर में है। और दूसरा हो सकता है कि अपडेटेड रिटर्न के अंदर में आप क्या निकाल लो, टैक्स पेबल निकाल लो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। When updated return can not be submitted, पहला updated return is a return of loss. देखिए जब आपको ये बेनिफिट दिया जा रहा है ना कि आप अपडेटेड रिटर्न सबमिट कर सकते हैं, उसमें ये बेनिफिट नहीं दिया जाएगा कि आप उसमें लॉस क्लेम कर लें। Updated return will always be a return of income, it can not be a return of loss. Yes, हाँ। अब इसको थोड़ा डिटेल में समझते हैं। मान लीजिए एक इनकम रिटर्न था, आपने अपडेटेड रिटर्न एडिशनल इनकम दिखाया, yes updated return can be submitted. Loss return था, आपने उसको इनकम रिटर्न में कन्वर्ट कर दिया, yes updated return can be submitted. Loss return था, आपने लॉस रिड्यूस कर दिया, yes updated return can be submitted. Loss reduction is also an increase in income, ठीक है। आपका लॉस रिटर्न आपने बढ़ा दिया, updated return can not be submitted. Income return को लॉस रिटर्न दिखा दिया, updated return can not be submitted. In short updated return submit करते वक्त आपका इनकम इंक्रीज होना चाहिए, अगर ये डिक्रीज हो रहा है तो अपडेटेड रिटर्न सबमिट नहीं हो सकता। पहला ही निगेटिव लिस्ट ये है। दूसरा, if the updated return has a effect of decreasing the total tax liability, अगर आप अपडेटेड रिटर्न आपकी टैक्स लायबिलिटी रिड्यूस कर रहा है, अभी अभी हमने डिस्कस किया, updated return can not be submitted, updated return can not be submitted. Third is if search is initiated और सर्वे इज कंडक्टेड, अगर सर्च या सर्वे हो रहा है तो आप, या सर्च हो चुका है या सर्वे हो चुका है for that relevant assessment year, आप अपडेटेड रिटर्न उस असेसमेंट ईयर के लिए सबमिट नहीं कर सकते। यस, नोटिस इशू की गई है दैट, uh, यू नो, uh, किसी के यहाँ रेड हुई है, बट वो सारे asset, books, jewellery, other valuable article और थिंग आपको बिलोंग करते हैं। तो मान लीजिए किसी थर्ड पार्टी के यहाँ रेड हुई एंड यहाँ पे ये प्रूव हो गया कि ये आपको बिलोंग करता है और आपके ऊपर अगर नोटिस इशू हो चुका है फॉर दैट असेसमेंट ईयर, आप अपडेटेड रिटर्न सबमिट नहीं कर सकते। An updated return has already furnished by him, अगर उस पर्टिकुलर असेसमेंट ईयर के लिए एक अपडेटेड रिटर्न आ चुका है तो वापस से उस ईयर के लिए अपडेटेड रिटर्न नहीं आ सकता। Come on, it is not a revise return जो आप मल्टीपल टाइम कर सकते हैं। एक पर्टिकुलर असेसमेंट ईयर के लिए एक ही बार अपडेटेड रिटर्न होगा, अदरवाइज नहीं होगा। तो चलो कम ऑन, यहां तक के रिपीट। पहला, ये लॉस रिटर्न नहीं होना चाहिए। दूसरा, इससे आपका टैक्स लायबिलिटी रिड्यूस नहीं होना चाहिए। तीसरा, आपके ऊपर सर्च सर्वे नहीं हुआ होगा। चौथा, कहीं और सर्च एंड सर्वे हुआ है पर वो आपको बिलोंग करता है, ऐसा कोई नोटिस आपके अगेंस्ट में इशू नहीं होना चाहिए। पांचवा, उस साल के लिए आपने ऑलरेडी अपडेटेड रिटर्न सबमिट नहीं किया है। फर्दर, Any proceeding, assessment, reassessment, recomputation is pending. मान लीजिए अगर उस पर्टिकुलर ईयर के लिए असेसमेंट, रीअसेसमेंट या रिकम्प्यूटेशन ऑलरेडी पेंडिंग चल रहा है, मतलब ऑलरेडी असेसमेंट गोइंग ऑन हो रहा है डिपार्टमेंट की तरफ से, तो आप उस साल के लिए अपडेटेड रिटर्न सबमिट नहीं कर पाएंगे। Seven, the AO has information in possession under this relevant act and this is communicated to the assessee. In particular act के अंदर में असेसी क्या है, असेसी कवर हो रहा है और ये क्या किया गया है, असेसी को कम्युनिकेट किया गया है। Protection of, uh, prevention of money laundering act, black money act, prohibition of benami property transaction act, smuggler and foreign exchange manipulator act. Yes, अगर आप इनके अंदर में कहीं अटक रहे हैं और ये आपको कम्युनिकेट किया गया है तो सर आप क्या नहीं कर सकते, उस ईयर का अपडेटेड रिटर्न सबमिट नहीं कर सकते। एट, अगर फॉरेन से आपके टैक्स इवेजन की डिटेल इंडिया को मिली है, so information has been received under the DTAA and the same is communicated to him prior to the date of filing return. तो मान लीजिए अपडेटेड रिटर्न सबमिट करने से पहले ही क्या किया गया है, आपको कम्युनिकेट कर दिया गया है, आपको कम्युनिकेट कर दिया गया है कि भैया आप फॉरेन का टैक्स चोरी का मामला आपके ऊपर चल रहा है, DTAA से इंफॉर्मेशन मिली है, आप उस पर्टिकुलर ईयर के लिए अपडेटेड रिटर्न सबमिट नहीं कर सकते। कोई प्रोसिक्यूशन प्रोसीडिंग्स आपके अगेंस्ट में चल रही है, मान लीजिए इनकम टैक्स डिपार्टमेंट की कोई प्रोसिक्यूशन प्रोसीडिंग आपके अगेंस्ट में चल रही है, आप उस पर्टिकुलर ईयर के लिए अपडेटेड रिटर्न सबमिट नहीं कर पाएंगे। या फिर इसके अलावा फ्यूचर में गवर्नमेंट कुछ क्लास और क्लासेस ऑफ कंपनीज देंगी जिस केस में अपडेटेड रिटर्न सबमिट नहीं हो पाएगा, जिस केस में अपडेटेड रिटर्न सबमिट नहीं हो पाएगा। अच्छा जी सर, तो सर ये जो अपडेटेड रिटर्न है, ये जो अपडेटेड रिटर्न है ये हमें कब तक के सबमिट करना है? भाई ये निगेटिव लिस्ट तो हम लोगों ने देख ली, यस, ये अपडेटेड रिटर्न हमें सबमिट कब तक करना है? 2 years from the end of relevant assessment year. तो मान लीजिए रेलेवेंट असेसमेंट ईयर आपका बनता है 24-25, तो बाय 2027, बाय 2027, तो 24-25 असेसमेंट ईयर है, असेसमेंट ईयर के एंड से 2 साल 26-27, तो 24-25 के लिए अपडेटेड रिटर्न मैक्सिमम 2027 तक के क्या किया जा सकता है, सबमिट किया जा सकता है। So at any time within 24 months from the end of relevant assessment year, that is 2 years के अंदर में कभी भी, that is 24 months के अंदर में कभी भी सबमिट हो सकता है। कौन सबमिट कर सकता है? Any person whether और not he has furnished the return. So whether और नॉट वर्ड का यूज किया गया है, जिसका मतलब आपने उस पर्टिकुलर ईयर के लिए रिटर्न सबमिट किया था या नहीं किया था, आप अपडेटेड रिटर्न सबमिट कर सकते हैं। यस और नो? अच्छा जी सर, सर।
यहाँ पे हमने एक और बात लिखी है, a loss return can be updated only with the updated return which reflects income. तो सर अपडेटेड रिटर्न में हमें एग्जैक्टली करना क्या होगा? अच्छा, एक छोटा सा अपडेट यहाँ पे कीजिए। यहाँ पे 139.8 है, एक्चुअली 139.8A है, तो आई गेस ए यहाँ पे, अ, यू नो स्पेस में चला गया होगा। 139.8A is the updated return, तो प्लीज काइंडली अपडेट दिस। आते हैं कैलकुलेशन के ऊपर, आते हैं किसके ऊपर? कैलकुलेशन के ऊपर। लेट्स चेक कैलकुलेशन 140B। अब देखिए अपडेटेड रिटर्न जब आया, मतलब आपको ऑप्शन दिया जा रहा है कि आप अपनी इनकम बढ़ा के दिखाओ, आप अपनी इनकम इंक्रीज करके दिखाओ, ये आपको ऑप्शन दिया जा रहा है। तो ऐसे केस में क्या किया गया, आपको कहा गया कि जो इनकम आप बढ़ाएँगे या लॉस कम करेंगे एज द केस में भी, राइट, लॉस कम करेंगे एज द केस में भी, तो आपको उस एडिशनल इनकम पे तो टैक्स देना ही होगा। सिर्फ टैक्स ही नहीं देना, एक और कंसेप्ट इसके साथ लेके आए हैं, एडिशनल टैक्स भी देना है। मतलब जो इनकम आपने इंक्रीज करी, लेट्स से आपने पहले इनकम दिखाई थी 10 लाख रुपीस, यस, अपडेटेड रिटर्न में आपने अपनी इनकम 18 लाख रुपीस दिखा दी, तो डिफरेंशियल 8 लाख पे तो आपको टैक्स देना ही देना है। अंडरस्टैंड दिस। अब जितना टैक्स आपने 10 लाख पे पे किया होगा आप वो रिलेवेंटली माइनस कर पाएँगे। Come on, have this common sense. जो आपने टैक्स 10 लाख पे पे किया होगा वो आप रिड्यूस कर पाएँगे। इसीलिए मैं कह रहा हूँ डिफरेंशियल 8 लाख पे तो आपको टैक्स देना ही देना है, इसमें कोई डाउट नहीं है। लेकिन इसके साथ साथ आपको एक एडिशनल टैक्स भी देना है। कहना तो इसे पेनल्टी चाहिए था, पर इन्होंने इसको एडिशनल टैक्स का नाम दिया है। इन्होंने इसको क्या दिया है? एडिशनल टैक्स का नाम दिया है। अब ये एडिशनल टैक्स कितना होगा, ध्यान से सुनिए। जो भी आपका टैक्स कंपोनेंट निकल रहा है, मैं इनकम कंपोनेंट की बात नहीं कर रहा हूँ, एडिशनल इनकम 8 लाख निकली, यस, मैं टैक्स कंपोनेंट की बात कर रहा हूँ। इसका जो टैक्स कंपोनेंट है, अगर आप विद इन 12 मंथ्स, मतलब असेसमेंट ईयर 24-25 के बाद विद इन 12 मंथ्स टिल 31 मार्च 2026, अगर आप विद इन 12 मंथ्स अपडेटेड रिटर्न सबमिट कर देते हैं तो टैक्स का 25% इज द एडिशनल टैक्स, टैक्स का 25% इज द एडिशनल टैक्स। तो जो भी आपका टैक्स निकल रहा होगा along with surcharge and cess, इसका 25% आपको क्या आएगा, एडिशनल टैक्स आएगा। यानी फाइनल टैक्स जो आप निकाल रहे हैं उसका 25% आएगा। अच्छा जी सर, अगर आप आफ्टर 24 मंथ्स कर रहे हैं, अगर आप आफ्टर 24 मंथ्स कर रहे हैं तो जो भी आपका tax along with surcharge and HEC निकला है उसका 50%, मतलब आप एक चार दो हजार, अ, यू नो एक चार दो हजार छब्बीस के बाद टिल थर्टी फर्स्ट मार्च 2027 तक के करेंगे तो आपके लिए यही बन जाएगा 50% एडिशनल टैक्स। कितना बेटा? 50% एडिशनल टैक्स। तो चलिए वापस से देखते हैं। आपने अपडेटेड रिटर्न भरा, विद इन 24 मंथ्स भरा। जब आप रिटर्न भरते रहेंगे तो आपकी इनकम इंक्रीज होनी चाहिए, तो जो इंक्रीज्ड इनकम है इसके ऊपर तो आप टैक्स भरेंगे। तो जो भी आपका टैक्स कंपोनेंट है, व्हेन आई से tax, tax always include surcharge and cess. तो टैक्स जब भी आप निकालेंगे, टैक्स का 25% देना है अगर अपडेटेड रिटर्न 24 मंथ्स के अंदर में भरा है from the relevant assessment year, otherwise 50% देना है अगर आपने रिटर्न भरा है, अपडेटेड रिटर्न भरा है विद इन 24 मंथ्स ऑफ द relevant assessment year. Yes और नो? तो आपको ये एडिशनल टैक्स देना है। आपको क्या करना है बेटा? ये एडिशनल टैक्स देना है। अब आपके मन में एक और सवाल आएगा, सर देखिए ये इनकम उसी साल शो हो जानी चाहिए थी, ये जो इनकम है ये उसी साल शो हो जानी चाहिए थी, आप 12 महीने बाद या एज द केस में भी 24 महीने बाद शो कर रहे हैं, तो व्हाट अबाउट इंटरेस्ट? इंटरेस्ट भी तो आना चाहिए 234 ए बी एंड सी का। यस और नो? इंटरेस्ट भी तो आना चाहिए क्योंकि एडवांस टैक्स भी फिर उतना शॉर्ट पेड नॉट पेड होगा, इंटरेस्ट भी तो आना चाहिए। तो हाँ, इंटरेस्ट भी आता है और ये चीज हम लोग इंटरेस्ट में देखेंगे। यही चीज हम लोग कहाँ देखेंगे बेटा? इंटरेस्ट में देखेंगे कि इसके ऊपर इंटरेस्ट जो होता है वो कैसे कैलकुलेट किया जाता है। हाल फिलहाल में मैं अज्यूम कर रहा हूं कि तुमको इंटरेस्ट भी कैलकुलेट नहीं करते आता, इसीलिए पहले आप बेसिक्स ऑफ इंटरेस्ट समझिएगा, फिर उसके एडवांस वर्जन पे जाइएगा। यस, तो चलिए थर्ड टाइम रिवीजन करते हैं, फटाक से आइए। अपडेटेड रिटर्न कब सबमिट होगा? जब आप कहीं उस निगेटिव लिस्ट के अंदर में नहीं आ रहे, 10 आइटम की निगेटिव लिस्ट में नहीं आ रहे, आप अपडेटेड रिटर्न सबमिट कर सकते हैं। कौन कर सकता है? एनी पर्सन। कब कर सकता है? विद इन 24 मंथ्स फ्रॉम द relevant assessment year. क्या आपने इसके पहले रिटर्न नहीं भरा, अपडेटेड रिटर्न सबमिट हो सकता है? यस, जस्ट मेक श्योर ये रिटर्न ऑफ इनकम होना चाहिए, रिटर्न ऑफ लॉस नहीं चलेगा। Are you getting the point, right? अच्छा जी, अब अपडेटेड रिटर्न में आपको क्या करना है सर? अपडेटेड रिटर्न में आपका जो भी इनकम आ रहा है उसके ऊपर आपको टैक्स निकालना है और साथ साथ में टैक्स के साथ साथ एक एडिशनल टैक्स भी देना है। एडिशनल टैक्स कितना? विद इन 24 मंथ्स फ्रॉम द relevant assessment year होगा तो 25%, अदरवाइज 50%। यस, आपको ये एडिशनल टैक्स देना है, राइट? और फिर आपका क्या निकलेगा बेटा? इंटरेस्ट निकलेगा, जिसका कैलकुलेशन हम लोग वहां देखेंगे। तो चलिए आइए, computation of additional tax. Additional tax कितना? If updated return is furnished after the expiry of time but before completion of 12 months from the relevant assessment year, so 25% of the aggregate of tax along with surcharge and HEC and interest as computed, and along with interest भी आएगा, तो interest कहाँ होगा हम वहां देखेंगे, वहां कैलकुलेट करेंगे। Yes, if updated return is submitted after the expiry of 12 months but before 24 months, 50% of the tax along with surcharge and HEC और उसका क्या बेटा आप इंटरेस्ट भी कंप्यूट करेंगे। यहाँ पे मैंने लिख के दिया है चेक द इंटरेस्ट चैप्टर, हम लोग उसको वहां डिस्कस करेंगे। अच्छा जी सर, सर।
कैसे निकालेंगे आपका टैक्स पेएबल? आपका टैक्स पेएबल कैसे निकालेंगे ये तो डिपेंड करता है आपने इसके पहले रिटर्न सबमिट किया है या रिटर्न सबमिट नहीं किया। अगर आपने रिटर्न सबमिट किया होगा तो ऑब्वियस है आप लोगों ने टैक्स भी दिया होगा, तो जो भी आपका अमाउंट ऑफ टैक्स आ रहा होगा, तो if the assessee has furnished the return और he has liable to pay tax together with interest and fees payable, the tax payable yes should be computed after taking into account tax earlier paid. तो अगर आपने रिटर्न पहले भरा है मतलब आपने टैक्स भी भरा होगा, तो जो आपने टैक्स अर्लियर पेड किया आप माइनस कर दो। कोई टीडीएस टीसीएस क्रेडिट होगा वो माइनस कर दो, वो तो टैक्स पेबल में एडजस्ट हुआ गया होगा। कोई मैट एएमटी क्रेडिट होगा वो आप माइनस कर दो, यस। और जो बैलेंस है वो आपको क्या करना है, along with the updated return proof of payment के साथ अपडेट करना है। अगर आपने रिटर्न पहले सबमिट नहीं किया तो जो आपका advance tax if any paid होगा, टीडीएस टीसीएस पेड होगा, रिलीफ कोई होगा या मैट क्रेडिट कुछ होगा, तो ये चार चीजें कंसिडर कर लीजिए और जो बैलेंस टैक्स आ रहा है वो आप निकालिए। तो सपोज करते हैं एक छोटा सा एग्जांपल लेते हैं। मान लीजिए आपकी जो इनकम है, बराबर है, इसको अपडेट किया गया है इन अपडेटेड रिटर्न और इसका sir tax along with surcharge and HEC आ रहा है लेट से वन लाख फोर्टी थाउजेंड रुपीज, बराबर है, फॉर दी असेसमेंट ईयर 24-25। तो आपका एडिशनल टैक्स कितना आएगा? Additional tax till 31st March 2026 additional tax कितना होगा सर? 25% ऑफ द टैक्स पेएबल, इनकम नहीं, 25% ऑफ द टैक्स पेएबल। तो ये आ जाएगा सर 35,000। और टिल 31 मार्च 2027 ये कितना हो जाएगा सर? 1,40,000 का 50% दैट इज 70,000। तो आपका टोटल पेएबल अकॉर्डिंगली या तो 140 प्लस 35 रहेगा या तो 140 प्लस 70 रहेगा। और जो भी अमाउंट आएगी, इस जो भी अमाउंट आएगी, जो भी टोटल आएगा, इसके ऊपर क्या कैलकुलेट होगा सर? इंटरेस्ट कैलकुलेट होगा। इसके ऊपर क्या कैलकुलेट होगा सर? इंटरेस्ट कैलकुलेट होगा। Are you getting the point? Yes और नो? डन है सर। सर इसके लिए एक क्वेश्चन भी रखा है, आइए इस क्वेश्चन को देखते हैं। आइए इस क्वेश्चन को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 3 आपको दिख जाएगा। Yes, Pranav would like to furnish his updated return for the assessment year 22-23. In, in case he furnishes updated return, he would be liable to pay two lakh fifty thousand towards tax, 35,000 towards interest after adjusting the tax and interest paid at the time of filing earlier return. ठीक है. You are required to examine whether Pranav can furnish updated return for 31st March 24.
28 फरवरी 25 एंड 31 मई 2025। अब जरा याद करिए यहाँ पे पहले क्वेश्चन क्या लिखा है। यहाँ पे पहले क्वेश्चन ये लिखा है कि अपडेटेड रिटर्न आप कब तक के क्या कर सकते हो, सबमिट कर सकते हो। अपडेटेड रिटर्न 24 मंथ्स के अंदर में सबमिट की जा सकती है। अब असेसमेंट ईयर बेटा 22-23 है, मतलब लास्ट डेट कब बन सकती है, 31 मार्च 2025। 31 मार्च 2025 के पहले के अपडेटेड रिटर्न कभी भी सबमिट किए जा सकते हैं। अब मुझे तो लगता है ये दो किया जा सकता है, ये किया नहीं जा सकता। Are you getting the point? Yes, 31 March 2025 would be the last date, तो मई 25 वाले जो रिटर्न है ये सबमिट नहीं हो सकते। ये हो गया पहला पॉइंट। आओ मेरे साथ लिखो। अब देखिए लिखना बड़ा इंपॉर्टेंट पार्ट है। अपडेटेड रिटर्न बराबर है, as per section 139(8A updated return can be submitted, updated return can be submitted within 24 months from the end of relevant assessment year. 24 months from the end of relevant assessment year. कुछ बच्चे जो आलस करेंगे सिर्फ इसको सुन लेंगे, फास्ट ट्रैक आगे ही मत देखो। मेरे को ऐसा नहीं चाहिए कि तुम सिर्फ देख करके काम खत्म कर रहे हो, नहीं, लिखो मेरे साथ, सॉल्व करो मेरे साथ, तो तो इसका फायदा है। कुछ बच्चे इसका फोटो खींच के रख लेंगे, ये आपकी उन हजारों फोटो जैसा है जिसको आप कभी वापस रिविजिट नहीं करने वाले। तो ईमानदारी से वापस मेरे साथ मेहनत करने का, इस अभियान को पूरे भारत तक के भी आपको ही पहुंचाना है और आपको मेरे साथ मेहनत करनी है। यस, जो गलतियां तुमने पहले करी वो दोबारा से मत करो, लिखो। रिवीजन से ही अगर लेक्चर खत्म हो जाते ना तो किसी को क्लासेस की जरूरत नहीं होती। आओ बेटा लिखो, है ना। तो सिर्फ इतने से नहीं होता, सॉल्व करना पड़ता है ईमानदारी से बैठ के। End of relevant assessment year for assessment year 22-23, for assessment year 22-23 the updated return of income can be submitted till 31st March 2025, can be submitted till 31st March 2025. Hence, return to be filed on 31/5/2025 cannot be made. It is time barred. Done है बेटा। अब दूसरे सवाल पे आते हैं। इफ यस तो कंप्यूट करिए एडिशनल टैक्स पेएबल, कंप्यूट करिए एडिशनल टैक्स पेएबल। यहां तक के एडिशनल टैक्स पेएबल कितना आएगा? 25% of the tax plus surcharge plus HEC plus interest component if any. Yes, तो इसका 25% लेंगे। तो आइए, if ROI submitted on 31st March 2024, then it will be, then additional tax will be 25% of two lakh eighty-five thousand. 25% of two lakh eighty-five thousand. तो आ जाओ मालिक आपका 71,250. If ROI submitted on 28 February 2025, then additional tax will be 50% of two lakh eighty-five thousand, that is one lakh forty-two thousand five hundred. Is that done? कुछ और भी पूछा है। Would your answer be different with respect to filing updated return in case of two above? He has received notice under 147. ये notice under 147 क्या होता है? ये 147 का नोटिस का मतलब होता है, uh, you know, reassessment का नोटिस या इनकम एस्केपिंग असेसमेंट का नोटिस। ये एक असेसमेंट का पार्ट है जिसको हम आगे देखेंगे। पर आप जानते हैं ये निगेटिव लिस्ट में आता है। अगर किसी पर्टिकुलर ईयर के लिए आपको क्या इशू हुआ है, असेसमेंट रीअसेसमेंट का नोटिस इशू हुआ हुआ है, तो आप उस ईयर के लिए अपडेटेड रिटर्न सबमिट नहीं कर पाएंगी। यस, तो अगर केस 2 मतलब हम इसकी बात कर रहे हैं, इसके लिए 147 का नोटिस इशू हुआ हुआ है तो आप अपडेटेड रिटर्न सबमिट नहीं कर पाएंगे।
If notice under section 147 is issued for relevant assessment year, then updated return for that year cannot be submitted. Updated return for that year cannot be submitted. है ना मालिक? चलिए, तो अपडेटेड रिटर्न के ऊपर क्वेश्चन बेस्ड, जैसा कि मैंने आपसे वादा किया था सर, जहां जहां जरूरत होगी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हम पूरे के पूरे लेंगे। बाकी क्वेश्चनर के अंदर में और क्वेश्चन दिए हैं और प्रैक्टिस के लिए तुम अपने मॉड्यूल यूज कर सकते हो, कोई तकलीफ नहीं है, येस और नो, बिंदास यूज कर सकते हो। और सर सारा का सारा कंटेंट आपको मिलेगा, कहीं कोई तकलीफ नहीं है। यस, चलो मालिक, एक क्वेश्चन जो है कि you know updated return, additional tax और इसके ऊपर का इंटरेस्ट कंपोनेंट वाला, ये मैं इंटरेस्ट टॉपिक में करवाऊंगा, बिल्कुल है, डोंट वरी, ये मैं इंटरेस्ट टॉपिक के अंदर में जरूर करवाऊंगा, होल्ड करिए। यस, पहला ऑब्जेक्टिव क्या है? अभी अभी हमने टैक्स सीखा है, अथॉरिटी सीखी है, रिटर्न सीखा है, थर्ड ही टॉपिक है, सब कुछ एक साथ मत समझो, थोड़ा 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 जब आनेगा ना तब आपको सब कुछ समझ में आएगा, डोंट वरी अबाउट इट। ये हमारा रेगुलर प्रैक्टिस है, तो उस बारे में तो आप निश्चिंत रहो। अगर आप देखेंगे लगभग हमने इस टॉपिक को भी खत्म कर दिया है। I know ये वीडियो थोड़ा सा डेढ़ घंटे के ऊपर चला गया, बट मेरा ऑब्जेक्टिव ये था कि यार एक वीडियो हो, भले आधे घंटे का ज्यादा हो जाए, पर अगर टॉपिक खत्म होना तो बच्चे को एक सेटिस्फैक्शन लगता है। और ये अभियान में आपका बहुत सारा प्यार मिल रहा है, बहुत सारे बच्चे जुड़ रहे हैं, Telegram पे बहुत सारे बच्चे जुड़ रहे हैं, हर बच्चे तक के आप लोग पहुंचा रहे हो, तो ये सर मेरे लिए बहुत बड़ी बात है। धन्यवाद आप सभी लोगों का। यस, uh, सोच रहा हूं ऐसा कुछ इंटर के लिए भी करना चाहिए। इंटर वाले भी बच्चे हर वीडियो के नीचे में आकर के बोल रहे हैं कि सर हमारे लिए भी कर दो, हमारे लिए भी कर दो। अभी इस बारे में कुछ सोचा नहीं है क्योंकि पहला ऑब्जेक्टिव ये है फाइनल के लिए सारे वीडियो रिकॉर्ड कर दूं और उसके बाद यू नो करूं, ऐसा कुछ करना भी है तो, बट देखते हैं। अभी मैं इंटर वालों के लिए कोई कमिटमेंट नहीं कर रहा हूं, फाइनल वालों के लिए तो खैर मेरा प्यार दिया है तो ये करना ही चाहिए। सो चेक कीजिएगा, 139 we have done, uh, 139 1 we have done, I think consequences से लेके 4F तक के we have done, loss return, belated return, revise return, updated return we have done, 140B tax calculation on updated return we have done, yes, defective return, PAN, Aadhaar, verification 272, 139B, everything is done. मतलब ले दे करके क्या बचता है, सिर्फ दो क्वेश्चन बचते हैं, दो क्वेश्चन सॉल्व किया तो सर आपका टॉपिक खत्म हो जाएगा। यहां अपना पेशेंस हम लूज नहीं करेंगे, हम बिल्कुल ये दो क्वेश्चन को सॉल्व कर देंगे ताकि आज का ये लेक्चर यहीं खत्म हो जाए और आपका टॉपिक भी खत्म हो जाए, ताकि जो नेक्स्ट वीडियो हो लेक्चर नंबर 4 का, जब तक आप इन वीडियोस पे 500 लाइक कर ही देंगे, राइट, फिर हम वहां पहुंचे। यस सर, आइए क्वेश्चन नंबर 2 पे चलते हैं। Question number 2, based on the return in case of foreign asset, discuss with reason whether the following statement are correct or not. Robin, a resident ordinarily resident in India and having a property and a bank account outside India, is not required to file return of income if his total income is below maximum amount not liable to tax. False. बिल्कुल फॉल्स। बताइए क्यों? क्योंकि अगर आरओआर है, असेट या साइनिंग अथॉरिटी आउटसाइड इंडिया है, आपको रिटर्न भरना है, भले ही इंडिया में आपकी इनकम बेसिक एग्जम्पशन लिमिट से ऊपर हो या ना हो। आरओआर के लिए हमने इनकम का क्राइटेरिया देखा ही नहीं था। आरओआर के लिए हमने देखा था अगर असेट या साइनिंग अथॉरिटी आउटसाइड इंडिया है तो आपको रिटर्न भरना है। यस, लिखेंगे कैसे ये इंपॉर्टेंट है, आइए मैं सिखाता हूं। प्रॉब्लम नंबर 2, सबसे पहले आप प्रोविजंस लिखिए। As per section 139, yes, resident, ordinarily resident having assets including financial assets or signing authority outside India either as a beneficiary or beneficial holder must file the return of income in India. It is irrelevant that their income in India exceeds basic exemption limit or not. Then sir, तो सर आरओआर है, आपको अपडेटेड रिटर्न सबमिट करना ही पड़ेगा अगर आपका असेट या फाइनेंशियल, अ, असेट या साइनिंग अथॉरिटी आउटसाइड इंडिया है तो, ईदर एज अ बेनिफिशियरी, मतलब आप खुद अकाउंट होल्ड करते हैं, या बेनिफिशियल होल्डर आपके, यू नो, आप किसी के बिहाफ पे अकाउंट होल्ड करते हैं, आपको क्या करना है सर, रिटर्न सबमिट करना है। एक और क्वेश्चन बचा है और ये टॉपिक भी आपका क्या हो जाएगा, ओवर। देखिए सर एक एक पार्ट में एक एक टॉपिक खत्म कर रहे हैं। इसके पहले इनकम टैक्स अथॉरिटी खत्म किया, अभी रिटर्न खत्म किया, ट्राई करूंगा नेक्स्ट के अंदर मैं एक और टॉपिक खत्म कर दें पार्ट के अंदर में। यस, अ, कई बच्चे हमें ये भी कह रहे हैं कि सर एक दिन में दो दो पार्ट अपडेट करिए। बिल्कुल करूंगा, जरूर करूंगा। देखिए कुछ बच्चों ने मेरे से रिक्वेस्ट की है, मतलब मुझे खुशी नहीं हो रही है कि आपको एक एक दिन में एक एक पार्ट दे रहा हूं। इसके पीछे एक बहुत स्पेसिफिक रीजन है जो मैं आपके साथ शेयर कर देता हूं, नहीं तो आप हर वीडियो के नीचे वही कमेंट करोगे। सर एक दिन में एक पार्ट मैं भी अपडेट कर दूं, मेरे को कोई तकलीफ नहीं है एक दिन में दो पार्ट अपडेट करने के लिए। दो बड़े रीजन है। पहला, देखिए हम ये दिसंबर एंड में कहीं रिकॉर्ड कर रहे हैं और अभी पूरा छुट्टियों का टाइम है, हर एक बच्चे का प्लान है, राइट। तो बच्चों ने ही मेरे से रिक्वेस्ट करा है कि सर प्लीज आप यू नो थोड़ा सा आराम से करिए। इसका दूसरा एक और बहुत बड़ा रीजन है, लॉजिकली समझिए, मेरे को मतलब कुछ ऐसा नहीं है, मेरे को पता है आप वीडियो के ऊपर लाइक एंड ऑल दे दोगे, उसमें मेरे को टेंशन नहीं है।
दूसरा बड़ा रीजन ये है कि कई बच्चों ने फास्ट ट्रैक बुक अप्लाई करी है, बराबर है। अब फास्ट ट्रैक बुक जब तक के नहीं आती उनका स्टडी रुका हुआ है, ये एक जेन्युइन रीजन है। अब फास्ट ट्रैक बुक को पहुँचने के लिए करीब करीब 7 दिन लगेंगे, तो एटलीस्ट मैं क्या कर रहा हूं, मैं इनिशियली बहुत स्पीड में वीडियो अपलोड नहीं कर रहा हूं ताकि यू नो उनका बहुत सारा मिस हो जाए। ये बहुत जेन्युइन रीजन है क्योंकि 7 दिन लगेंगे किसी को भी वीडियो पहुँचने के लिए, तो यू नो अगर एक एक पार्ट अपडेट रहा तो उनका बहुत बड़ा मिस नहीं होगा और उनके ऊपर एक साथ बर्डन नहीं आएगा, बराबर है। इसी के लिए ये दो बड़े रीजन है, बाकी कोई अदर रीजन नहीं है। तो पहला छुट्टियों का टाइम है, वो मिस नहीं होना चाहिए, और दूसरा तो डोंट वरी जनवरी के अंदर में, क्योंकि देखो हमको मोस्ट टू मोस्ट फरवरी के फर्स्ट वीक तक के इसको खत्म कर देना है। यस, तो जनवरी के अंदर में आपके मैक्सिमम वीडियोस आ जाएँगे पूरे के पूरे। मोस्ट प्रोबेबली मैं एक दिन के अंदर में दो दो वीडियो अपलोड करवाऊंगा टीम से, एक मॉर्निंग एक इवनिंग के अंदर में भी, बट हाल फिलहाल में जो फैक्चुअल रीजन है वो मैंने आपके सामने रख दिया। चलिए आइए, Kanti engaged in the business of growing, cutting, roasting, grinding coffee. ये जो क्वेश्चन नंबर 1 एंड 2 है ना सर, ये तो आपके पास्ट एग्जामिनेशन के भी अंदर आए हुए हैं। Yes, so Kanti is engaged in growing, cutting, roasting and grinding coffee, right? After mixing chicory, had a total income of 6 lakh from this business, which is the only her source of income. She consult you have to opinion whether she is required to file return as per the provision of section 139. Well, मैं आपको बता दूं, if assessee is engaged into growing, yes, if assessee is also engaged into growing and manufacturing the things, तो आपके कॉफी बिजनेस को अगर आपको याद हो 60-40 में डिवाइड करना पड़ता था। ऐसा नो, आप बोलेंगे सर 75-25, बिल्कुल 75-25 रबर के लिए था, याद आ रहा है क्या आपको? 65-35 था, कितना था नहीं याद आ रहा? आ जाओ, आपका नेक्स्ट टॉपिक वही है, एग्रीकल्चरल इनकम। आपका नेक्स्ट टॉपिक वही है, इधर देखिए रबर के केस में 65-35 था, कॉफी के केस में 75-25 था, लेकिन अगर कॉफी रोस्टेड है, कॉफी अगर रोस्टेड है तो 60-40 के बेसिस पे आपको इनकम डिवाइड किया जाता है। नेक्स्ट टॉपिक आपका यही है। यस, क्योंकि मेरे को कैपिटल गेन चालू करने से पहले आपका एग्रीकल्चर का बेस बनाना पड़ेगा, तो आपका नेक्स्ट टॉपिक बिल्कुल यही रहेगा, एग्रीकल्चर वाला। ध्यान से सुनिए, अगर असेसी रोस्टिंग में भी है तो आपकी इनकम को 60-40 में डिवाइड करना पड़ता है, दैट इज 60% इज एग्रीकल्चर इनकम, 40% इज नॉन एग्रीकल्चरल इनकम। अब अगर मैं बात करूँ 6 लाख को 60-40 के रेशो में डिवाइड करने की, तो सिक्स फोर ज़ा ट्वेंटी फोर, टू पॉइंट फोर लाख आपकी नॉन एग्रीकल्चर इनकम बनती है, जबकि 3.6 लाख आपकी एग्रीकल्चरल इनकम बनती है। अब आपकी नॉन एग्रीकल्चरल इनकम 2,50,000 से एक्सीड नहीं कर रही है, इसलिए आपको रिटर्न भरने की जरूरत नहीं है, बिकॉज इंडिविजुअल को रिटर्न तभी भरना है when the income exceed basic exemption limit before claiming those deduction under section 10 series और 54 सीरीज। तो क्या हमें यहां पे रिटर्न भरने की जरूरत है? द आंसर इज नो, यहां रिटर्न भरने की जरूरत नहीं पड़ने वाली। बहुत लॉजिकल, बहुत sensible question. Yes, so problem number 1।
If assessee is engaged in growing and manufacturing coffee roasted, the income will be classified as under 60% would be considered as agricultural income and 40% would be considered as non-agricultural income. 50% would be considered as agricultural income, 40% would be considered as non-agricultural income. Therefore, 6 lakh into 40% non-agricultural income shall be two lakh forty thousand, which is not exceeding basic exemption limit. Hence, they are not required to file return. They are not required to file return.
Is it done sir? चलो सर, यहां पे आपका एक और पार्ट एंड एक और टॉपिक खत्म होता है। देख लीजिए सर, तीन लेक्चर के अंदर में हम लोगों ने तीन बड़े टॉपिक को खत्म किया है। पहला था बेसिक एंड टैक्स कैलकुलेशन का, दूसरा जो था वो टैक्स कैलकुलेशन का एक्सटेंशन था बट इनकम टैक्स अथॉरिटीज, और तीसरा अभी रिटर्न ऑफ इनकम को भी हम लोग क्या कर दिया है, खत्म कर दिया है। अब नेक्स्ट टॉपिक क्या होगा जरा देखिए। नेक्स्ट टॉपिक क्या होगा, मैं आपका माइंड मैप कर देता हूं ताकि आपको समझने के लिए आसान हो जाए। फिर एक बार आपका माइंड मैप कर देते हैं सर हम लोग। पहले इंडेक्स पे आते हैं, इंडेक्स पे जैसे जैसे टॉपिक होते जाएंगे वैसे वैसे मस्त उसको टिक करते जाएंगे ताकि एक लेवल ऑफ सेटिस्फैक्शन हमें मिलता जाए कि हाँ यार ये खत्म हो गया, ये खत्म हो गया, right. So return of income को भी हम लोगों ने खत्म कर दिया है, बट डोंट वरी, हम इस सीक्वेंस से नहीं पढ़ेंगे, हम सीक्वेंस को हमारे हिसाब से डिजाइन करेंगे। यस, तो सीक्वेंस ये नहीं रहेगा कि इसके बाद असेसमेंट प्रोसीजर अपील रेक्टिफिकेशन, नहीं, सीक्वेंस हम हमारे हिसाब से डिसाइड करेंगे और हमारे हिसाब से ही अपन उसको कंप्लीट करेंगे। अब हम क्या करने वाले हैं सर, नेक्स्ट टॉपिक जो होगा वो आपका एग्रीकल्चर इनकम होगा और उसके बाद का जो टॉपिक हम लोग लेंगे वो होगा कैपिटल गेन्स। उसके बाद का जो टॉपिक होगा वो होगा कैपिटल गेन्स, राइट। अच्छा, अब अगर मैं आपसे बात करूं इनकम टैक्स अथॉरिटी में, वापस आइए एक बार इस चार्ट को देखिए, हम पूरा logical mind mapping and interlinking के साथ चलेंगे। असेसी सबसे पहले क्या करेगा, रिटर्न सबमिट करेगा, ठीक है। Come on, forget that process कि वो इनकम कंप्यूट एंड ऑल, वो आगे आएगा हमारे सामने। असेसी क्या करेगा, रिटर्न सबमिट करेगा। रिटर्न कहां जाएगा, इनकम टैक्स डिपार्टमेंट में जाएगा। तो अभी तक हमने इस चार्ट के दो पार्ट पढ़े हैं कि इनकम टैक्स डिपार्टमेंट क्या होता है, कौन से हायरार्की में वर्क करता है, रिटर्न ऑफ इनकम के क्या प्रोविजंस है, वो हम लोगों ने पढ़े। अब इसके बाद क्या होगा, जैसे रिटर्न सबमिट होगा वहां पे असेसमेंट्स के प्रोसीजर क्या होंगे, शुरू होंगे, राइट। मतलब ये आपकी इनकम असेस करेगा अंडर वेरियस हेड्स, और इसीलिए हम यहां से क्या चालू करेंगे सर, हेड्स चालू करेंगे। तो अगले वीडियो के अंदर में अगला आपको एक यूनिट दिखेगा, पूरा का पूरा एक ही यूनिट के अंदर में टॉपिक खत्म कर देंगे अपन, राइट। वो होगा एग्रीकल्चरल इनकम। ये बेस बनेगा आपके कैपिटल गेन पर्पस के लिए, ये बेस बनेगा आपके कैपिटल गेन पर्पस के लिए, यही बेस बनेगा आपके पीजीबीपी पर्पस के लिए भी। तो बड़ा छोटा सा यूनिट रहेगा, आराम से कंप्लीट कर देना। अगले वीडियो के अंदर मैं मिलूंगा और उम्मीद करता हूं आपका प्यार इसी तरह से बना रहे। और हमारा ये जो अभियान है कि हर बच्चे को, CA final वाले बच्चे को, CMA Final वाले बच्चे को आखिर उसकी आखिरी मंजिल को पार करवाना है, और इसमें मैं बस मेरा छोटा सा कंट्रीब्यूशन दे पाऊं पूरे भारत के CA, CS, CMA students को, तो ये मेरे लिए बहुत प्राउड की बात होगी। तो आपकी जिम्मेदारी हर बच्चे तक के अपने को पहुंचाना, हर उस बच्चे तक के पहुंचाना जो अपने इस ड्रीम के लिए फाइट कर रहा है। पढ़ो तो हद कर दो, वरना प्रोग्राम रद्द कर दो। मिलूंगा।